Hello everyone, this is Akash Rangdale और आप सभी देख रहे हैं आपका अपना फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म जिसका नाम है Magnet Brains Hindi Medium, जहां पर आपको मिलती है क्वालिटी कंटेंट एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब के कि यहां पर आपको कोई पैकेज नहीं खरीदना है और ना ही किसी प्रकार का कोई रजिस्ट्रेशन करवाना है। हमारा सिर्फ एक ही उद्देश्य है, शिक्षित भारत, विकसित भारत, समृद्ध भारत। है ना मजेदार बात? और इसी मजेदार बात के साथ आज हम एक ऐसा टॉपिक पढ़ने वाले हैं जहां से राइट right, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस बनते हैं जिनके कॉन्सेप्ट्स आज हम यहां पर क्लियर करेंगे और ये सारे क्वेश्चंस बहुत सारी परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। बात समझ में आई? बोलो यस सर। हम पढ़ने जा रहे हैं valence bond theory यानी कि संयोजकता आबंध सिद्धांत। बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इसमें हम ये जानेंगे कि भैया जो लुईस भाई साहब ने अपनी एक थ्योरी दी थी जिसमें उन्होंने कहा था कि किस तरीके से जो एक परमाणु है वो दूसरे के साथ में मिलता है, राइट। अब उसमें कुछ एक कमियां थी, उन कमियों को हम दूर करेंगे और हम ये जानेंगे कि भैया ऐसा कौन सा तरीका है जिसमें एक परमाणु दूसरे परमाणु के साथ मिलकर निर्माण करता है किसका, ध्यान से देखिएगा, संयोजक इलेक्ट्रॉन का, that's all. और संयोजक इलेक्ट्रॉन वाले आबंध का, या फिर आप इसको कह सकते हो संयोजक आबंध का। बात समझ में आई? बोलो यस सर। तो ऐसे कौन से तरीके हैं जिससे आप बना सकते हो क्या, ध्यान से देखिएगा, संयोजक आबंध। इसके बारे में आज अपन पूरा टॉपिक पढ़ने वाले हैं। बहुत मजेदार ये सब होने वाला है और कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। अब देखो, ये स्टार्ट करने से पहले बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जिनका हमें क्या देना है, आंसर देना है। क्वेश्चंस कौन से कौन से हैं बड़े ध्यान से देखिएगा। ऑब्वियसली जब भी हम एक नई थ्योरी पढ़ते हैं तो उसको हम इस तौर पर देखते हैं कि भैया पुरानी वाली थ्योरी में कोई कमी रही होगी, उस कमी को दूर करने के लिए हम एक थ्योरी लेकर आए। तो अभी इस बार अपने सिलेबस में बहुत सारी थ्योरीज हैं, बहुत सारे अलग अलग सिद्धांत हैं, जिसमें valence bond theory जो है, बात समझ में आ रही है? बोले यस सर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है और यहीं से आपको ये समझ में आएगा कि भैया कैसे एक परमाणु दूसरे परमाणु के साथ ओवरलैपिंग करके, क्या करके, ओवरलैपिंग करके एक दूसरे के साथ परस्पर कनेक्ट होकर एक आबंध का निर्माण करता है। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर, बिल्कुल भैया धमाका कर देंगे और शानदार तरीके से इस कॉन्सेप्ट को दिमाग के अंदर फिट करेंगे। ध्यान से देखना, कुछ एक क्वेश्चंस के साथ में आज की क्लास की शुरुआत करते हैं। इसके पहले के जो टॉपिक्स आपने नहीं देखे हैं प्लीज आप प्लेलिस्ट पर जाइए। इसके पहले हमने एक शानदार टॉपिक कवर किया हुआ है वीएसईपीआर थ्योरी, जिसको हम लोग बोलते हैं valence shell electron pair repulsion theory, VSEPR। ये अपन ने खत्म कर दिया है। बात समझ में आ रही है? बोलो yes sir. Valence shell electron pair repulsion theory, या फिर हम इसको क्या कहेंगे, हम इसको कहेंगे संयोजी कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। वो बढ़िया वाला टॉपिक अपन ने निपटा दिया है, आप जाकर इसके वीडियोस को एंजॉय कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया। ठीक है, ऐसा क्यों बोल रहा हूं मैं, बड़े ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि भैया इसको यदि कंप्लीट करोगे तो आज वाला जो टॉपिक है वो एकदम जल्दी से एकदम झट से दिमाग के अंदर क्या हो जाएगा, फिट हो जाएगा। इसको कवर नहीं करोगे तो आपको थोड़ा सा एफर्ट पूरा लगाना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर, खेल खत्म, चलो आ जाओ। कुछ क्वेश्चंस का हम लोग आंसर देने की कोशिश करते हैं, ध्यान से देखिएगा। लुईस अवधारणा से अणुओं की संरचनाओं को लिखने में सहायता मिलती है, no doubt, no doubt Lewis structure हमें जो है क्या करता है, अणुओं की संरचना को लिखने में हेल्प करता है, पहली बात। परंतु रासायनिक आबंध बनाने की व्याख्या करने में यह असमर्थ है। अच्छा, इसका मतलब ये कि लुईस अपने को बता देता है कि बाबू एक ऑक्सीजन यहां पर है, एक, एक यहां पर है, और आप ऑक्सीजन के जो हैं एक दो तीन चार पांच छह ऐसे इलेक्ट्रॉन बना दीजिएगा, और हाइड्रोजन का यहां पर एक बना दीजिए, यहां पर एक बना दीजिए। अब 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 ऐसे कनेक्ट तो हो गया, बात समझ में आई, बट ये ऐसा लगता है कि इसमें Chemistry जैसी कोई चीज नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि क्या कोई केमिकल रिएक्शन होती हुई आपको दिखी? और यदि केमिकल रिएक्शन हो रही है तो क्या कोई ऊर्जा में परिवर्तन आते हुए आपको दिखा? अब आप बोलोगे सर कहां, हम तो सीधे यही बनाते थे, हमारे स्कूल में भी, कोचिंग में भी आपने और किताबों में सब जगह अपन ऐसे ही बनाते थे, अपन कोई रिएक्शन तो लिखते नहीं थे जब हम लुईस की बात करते थे। बोलो यस सर, जब हम लुईस संरचनाओं की बात करते थे तो हम सीधे इसको बना देते थे, हम कोई भी रिएक्शन तो लिखते नहीं थे। बात समझ में आई? तो ये सवाल आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली आता होगा। अब भाई जब रिएक्शन ही नहीं लिखते थे तो आप मुझे बताओ क्या यहां पर कोई रासायनिक परिवर्तन वाली फील आ रही है क्या? बताओ जरा, क्या यहां पर कोई रासायनिक परिवर्तन वाला फील आ रहा है क्या? जल्दी बताओ। नहीं ना। अब यदि यहां पर कोई रासायनिक परिवर्तन वाली फील नहीं आ रही है, इसका मतलब हम ये कह सकते हैं कि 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 ध्यान से इस कहानी को देखिएगा, राइट, कि लुईस अवधारणा, किसकी बात कर रहे हैं हम लोग? लुईस अवधारणा से अणुओं की संरचनाओं को लिखने में सहायता मिलती है, बहुत बढ़िया बात है। पर रासायनिक आबंध, आबंध तो बन रहा है पर उसके अंदर की Chemistry मिसिंग है। तो वो जो Chemistry मिसिंग है, दो इलेक्ट्रॉन्स के बीच की जो लव स्टोरी मिसिंग है, आज हम उसको ढूंढने वाले हैं। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। तो यहां पर जो है वो क्या है? Chemistry मिसिंग है। ध्यान से देखो, Chemistry का मतलब क्या होता है? दो परमाणुओं की, दो इलेक्ट्रॉन्स की एक दूसरे को लेकर जो अंडरस्टैंडिंग होती है, एक दूसरे के साथ जो ट्यूनिंग होती है, उसी को हम लोग बोलते हैं लव स्टोरी या फिर Chemistry. तो वो जो Chemistry यहां पर क्या थी? मिसिंग थी बाबू। क्या थी? मिसिंग थी। तो जो मिसिंग Chemistry है उसको ढूंढने के लिए अब हम क्या कर रहे हैं, राइट, प्रयास कर रहे हैं। और ऐसा प्रयास करेंगे कि सारा कॉन्सेप्ट दिमाग के अंदर होने वाला है फिट। बात समझ में आ गई? चलिए, तो Chemistry कैसी थी? मिसिंग थी। आज हम उस मिसिंग Chemistry को ढूंढेंगे। बात समझ में आ गई? बोले यस सर। चलो, अवधारणा यह भी स्पष्ट नहीं करती, किसकी अवधारणा? लुईस अवधारणा। अवधारणा यह भी स्पष्ट नहीं करती कि अणुओं की, ध्यान से देखिएगा, आबंध वियोजन ऊर्जाएं, बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जीज, मतलब बॉन्ड तोड़ने में लगने वाली ऊर्जा और बॉन्ड बनने में लगने वाली जो ऊर्जा है उसका क्या लेना देना है, वो क्या है बेसिकली। तो अवधारणा यह भी स्पष्ट नहीं करती कि अणुओं की आबंध वियोजन ऊर्जाएं तथा आबंध लंबाइयां, ध्यान से देखना, मस्त वाले दोनों टॉपिक्स हैं। तो यहां पर यह नहीं पता चलता कि बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी यानी कि आबंध वियोजन ऊर्जाएं, कहने का मतलब कि आबंध को तोड़ने में लगने वाली ऊर्जाएं और आबंध लंबाइयां, जैसे H2 के लिए कितना दिया है आपका, ध्यान से देखिएगा, H2 के लिए H2 को तोड़ने में दिख रहा है इतना, और इसके जो बॉन्ड है वो है चौहत्तर पिकोमीटर, और F2 के लिए दिया है इतना और उसका बॉन्ड है 144 पिकोमीटर। ये भिन्न क्यों है? बात समझ में, एक काम करते हैं, एक रिएक्शन करते हैं, बड़े ध्यान से देखिए, सुनिए इस कहानी को, आइए यहां पर आइए, उड़ाते हैं गर्दा, लेते हैं थोड़ा सा Chemistry का मजा, राइट। चलो ये पहला वाला अपन एग्जांपल ले रहे हैं जहां पर हम लोग H2 की बात करेंगे। इस H2 को हम लोग जो है इस तरीके से रिप्रेजेंट करेंगे। हम दूसरा एग्जांपल ले रहे हैं जहां पर हम लोग F2 की बात करेंगे, राइट, जहां पर हम लोग F2 की बात करेंगे और F2 को भी हम ये यहां पर ऐसे ही लिखेंगे, बोलो यस सर। अब दोनों के बीच में आबंध बनाते हैं, क्या बनाते हैं, दोनों की हम लव स्टोरी क्रिएट करते हैं, आबंध बनाते हैं। ध्यान से देखिएगा भैया, हाइड्रोजन बेचारा गरीब, एक इलेक्ट्रॉन है उसके लास्ट ऑर्बिट में सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन। पर यदि हम फ्लोरीन की बात करें, राइट, तो एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह, बात समझ में आई। और भैया दोनों के बीच में बॉन्ड भी तो है। अब यदि आप ध्यान से देखेंगे तो हाइड्रोजन का जो बॉन्ड है, राइट, वो चौहत्तर पिकोमीटर है और फ्लोरीन का जो बॉन्ड है वो 144 पिकोमीटर है। चलो काम की बात पर आते हैं। तो ये है भैया 74 पिकोमीटर और ये है आपका 144 पिकोमीटर। तो एक तरफ है 174 पिकोमीटर और एक तरफ है आपका 144 पिकोमीटर। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। 74 पिकोमीटर और दूसरी तरफ है आपका 144 पिकोमीटर। बात समझ में आ गई, बोलो यस सर। चलिए अब दोनों को हम जब तोड़ रहे हैं, हमको दोनों को तोड़ने के लिए क्या करना पड़ेगा, ध्यान से देखिएगा। दोनों को तोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ऊर्जा देनी पड़ेगी। दोनों को तोड़ने के लिए हमें जो है ऊर्जा देनी पड़ेगी। कितने कितने देनी पड़ेगी वो भी अपन लिख लेते हैं, आ जाओ। एक में 435 लग रही है, एक में 150 लग रही है। ओके बाबू ठीक है, फ्लोरीन था ना, हाँ जी हाँ जी, 435 150। चलो 435 किलो जूल प्रति मोल एक में लग रही है और 150, यही था क्या? वैल्यूज गलत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल सही है। चलिए 150.6 है, अपन पूरे लिख देते हैं यहाँ पर, किलो जूल प्रति मोल यहाँ पर लग रही है, राइट। और ये बन रहा है फिर क्या, ध्यान से देखिएगा तो भैया ये हाइड्रोजन का एक अणु प्लस हाइड्रोजन का एक, सॉरी परमाणु प्लस फ्लोरीन का एक परमाणु और फ्लोरीन का दूसरा परमाणु, ऐसा अलग अलग हो रहा है। तो ये जो ऊर्जा है, राइट, ये जो दो ऊर्जाएं हैं, ध्यान से देखो। <clears throat> अब क्या करते थे, जब हम लुईस के सिद्धांत के हिसाब से चलते थे और जब हम डायग्राम्स बनाते थे तो हम तो ले देकर ऐसे कनेक्ट करते थे, H2 को ऐसे कनेक्ट किया, F2 को ऐसे कनेक्ट किया। पर दो सवाल हमारे यहां पर इंतजार कर रहे हैं। पहला सवाल ये कि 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 दोनों में दोनों में आबंध लंबाई, दोनों में आबंध लंबाई, बात समझ में आई? दोनों में आबंध लंबाई, बात समझ में आई? सस्ती वाली राइमिंग, राइट। चलो, दोनों में आबंध लंबाई जो है वो अलग अलग क्यों, अलग अलग क्यों? दोनों में आबंध लंबाई अलग अलग क्यों? पहला बात समझ में आई, बोलो यस सर। और दूसरे की यदि हम बात करेंगे तो दोनों की बॉन्ड डिसोसिएशन ऊर्जा, मतलब ये कि बॉन्ड डिसोसिएशन एंथैल्पी, वो ऊर्जा जिससे आप बॉन्ड को तोड़ सकते हो, ठीक है, बंध तोड़ने की ऊर्जा, सीधे लिखेंगे अपन अपनी वाले स्टाइल में, तोड़ने की ऊर्जा जो है वो भी कैसी है, अलग अलग कैसे? तो ये भी जो है ये अलग अलग कैसे है, ये दो सवाल जो है ये अपन को परेशान तो कर रहे हैं, बोलो यस सर। कोई और सवाल है क्या, वो भी देख लेते हैं। यह मॉडल बहुपरमाणु अणुओं की आकृतियों की विभिन्नता भी प्रकाश नहीं डालता। चलो चलो, तो अब ये दो सवाल आपके सामने आए, इसका मतलब कहीं पर भी ये पता नहीं चला कि ऊर्जा का क्या रोल है, राइट। कहीं पर यह पता नहीं चला कि भैया एक बॉन्ड छुटका है, एक बॉन्ड जो है वो बड़का है, राइट। इसका मतलब ये कि अपने को एक ऐसी थ्योरी की जरूरत है जो ऊर्जा को समझा सके। बात समझ में आ रही है, बोलो यस सर। ठीक, तो हमें राइट, हमें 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 तीसरी चीज, तीसरी चीज, तीसरी चीज, तीसरी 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 चीज है ना, ध्यान से देखिएगा। तीसरी जो चीज है इसका मतलब ये होगा कि सभी बहुपरमाणविक ठीक है, तीसरी चीज ये होगी कि सभी बहुपरमाण्विक अणुओं की, राइट, अणुओं की, सभी बहुपरमाण्विक अणुओं की आकृति, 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 आकृति जो है वो कैसी है, वो है भैया भिन्न। कैसी है? तो ये है आपकी भिन्न। बात समझ में आई? तो ये तीन पैरामीटर्स हैं जिसको आपको अपने दिमाग में, खोपड़िया में फिट रखना है। मतलब सीधी बात ये कि इन तीनों का जवाब अपने को चाहिए। जनता जो है जवाब मांग रही है, जनता जवाब मांग, मांग रही है कि बाबू ये तीनों का जो है हमें क्या चाहिए, आंसर चाहिए। इसका मतलब क्या, ध्यान से देखिएगा, इसका मतलब यह होगा कि हमें एक अपडेटेड, बात समझ में आई क्या? बोलो यस सर, थ्योरी की जरूरत है, थ्योरी की जरूरत है। बात समझ में आई? बोलो यस सर, हमें एक अपडेटेड थ्योरी की जरूरत है, हमें एक अपडेटेड थ्योरी की जरूरत है। बात समझ में आ गई? बोलो यस सर, खेल खत्म, खेल जो है यहां पर खत्म। और फिर जब आपको जरूरत है तब निकल कर आती है आप लोगों के सामने क्या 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 क्या, ध्यान से देखिएगा तो भैया निकल कर आई आप लोगों के सामने वीबीटी, यानी कि valence bond theory, जिसको हम क्या बोलेंगे, संयोजकता आबंध सिद्धांत। बात समझ में आ रही है? तो आंसर जो है वो ये हो गया, आंसर जो है, सॉल्यूशन जो है वो क्या है आपका, वीबीटी यानी कि valence bond theory. खत्म, नोट किया जाए। बहुत बढ़िया तरीके से इस कहानी को अपने दिमाग के अंदर और कॉपी में फिट किया जाए। <clears throat> पक्का? ठीक है, चलो तो अब हम समझते हैं valence bond theory, जिसमें हम थोड़ा और अच्छे तरीके से समझेंगे कि कैसे एक परमाणु का जो इलेक्ट्रॉन है वो दूसरे की तरफ आकर्षित होता है। ऐसा होता क्या है भाई, कॉमन सेंस की बात कि ये वाला इलेक्ट्रॉन इसके साथ कनेक्ट हो जाता है, क्या एक्चुअली ऐसा होता है? अब आप बोलोगे सर अभी तक तो आप यही पढ़ा रहे थे और हम भी जो है कक्षा नौवीं दसवीं और ग्यारहवीं के स्टार्टिंग तक यही पढ़ रहे हैं, आप तो यही बोलोगे, बात समझ में आ रही है। पर भैया ऐसा नहीं है। एक बात बताओ, एक इलेक्ट्रॉन दूसरे इलेक्ट्रॉन से जुड़ेगा क्यों बाबू? जब दोनों ही इलेक्ट्रॉन्स नेगेटिव हैं, राइट, तो एक इलेक्ट्रॉन दूसरे वाले से क्यों जुड़ेगा? ये एक सवाल है जो हमेशा आपके दिमाग में आता रहा होगा, उसी का कॉन्सेप्ट आज मैं क्लियर कर रहा हूं। बात समझ में आई, बहुत मजा आने वाला है, तगड़ा मजा आने वाला है। नोट तो करो जरा इसको।
जल्दी से इसको आप नोट करेंगे, बहुत मजा आएगा, बहुत मतलब तगड़ा मजा आएगा, ठीक है, पक्का बोलो यस सर। अब देखो खेल, अब यहां पर जाकर खेल जो है वो शुरू होता है। कुल मिलाकर अब हमें कुछ एक क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। वो आंसर कैसे देंगे, इस क्लास के बाद आप क्वालिफाई हो जाओगे क्योंकि कॉन्सेप्ट्स आपके पास में होंगे, आप आंसर दे सकते हो। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। चलिए काम की बात पर आते हैं। तो अब हम दो तीन चीजें देखने वाले हैं कि आखिर ये बॉन्ड कैसे बनता है भाई, आखिर ये आबंध कैसे बनता है। ऐसे तो नहीं बनता जैसा कि लुइस चाचा ने बताया था, अब ऐसे तो नहीं बनता कि ये इससे और ये इससे मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है? लुइस अंकल वाली बात पूरी सही नहीं है। सवाल पैदा होता है कि आबंध कैसे बनता है, राइट? तो ध्यान से देखिएगा, चलो ध्यान से देखिएगा ये आबंध कैसे बनता है उसको अपन समझते हैं, है ना। आ जाओ। अब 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 आबंध को समझने के लिए, ठीक है, ये देखो, आबंध को समझने के लिए हम एक जादू देखेंगे। कैसा? आ जाओ, आओ H2 का आबंध बनाते हैं। अरे आओ यार, H2 का आबंध बनाते हैं। चलो H2 का हम क्या बनाते हैं, H2 में आबंध कैसे बनता है। <clears throat> जितना मेरे को हाई लेवल का डिस्कशन करना था मैंने कर लिया, राइट right? आपने बड़े ध्यान से सारी कहानी सुन ली, उसके लिए भैया आप लोगों को बहुत सारा धन्यवाद। अब ध्यान से देखना क्योंकि इसके बाद का जो कॉन्सेप्ट है वो सिर्फ कॉमन सेंस पर टिका हुआ है। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं, आपको सिर्फ कॉमन सेंस यूज करना है, बहुत ज्यादा डीप में दिमाग लगाना नहीं है, क्योंकि उससे क्या होता है, थोड़ी देर बाद दिमाग लगना बंद हो जाता है और सिरदर्द चालू हो जाता है। अपन कॉमन सेंस यूज करेंगे, बात खत्म। देखो कैसे, सवाल यह है कि H2 में आबंध कैसे बनता है। बात समझ में आई? बोलो यस सर। और यहां पर एक क्वेश्चन मार्क होगा, राइट, जिसका भी अपन पूरा यहां पर सोल्यूशन तैयार करने वाले हैं। और मुझे सिर्फ आपको H2 का ही समझाना है, बाकी सबका जो है वो ऑटोमेटिकली खोपड़िया के अंदर फिट हो जाएगा। कैसे? देखो आओ, क्या सबने कक्षा नौवीं और दसवीं पढ़ी है? बोलो यस सर। कक्षा नौवीं और दसवीं में अपन ने ये पढ़ा था कि जो नाभिक है वो पॉजिटिव होता है क्योंकि प्रोटॉन होता है, और आपका जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव होता है क्योंकि वो नेगेटिव होता है। बात समझ में आई? नेगेटिव होता है। आ जाओ, उड़ाते हैं थोड़ा सा गर्दा तगड़ा वाला, ठीक है जी। चलो बेटा आ जाओ। तो अब यहां पर मैंने हाइड्रोजन का एक क्या बनाया है, ध्यान से देखिएगा। तो ये हाइड्रोजन का नाभिक है, बोले यस सर। और बाबू ये जो है ये हाइड्रोजन की क्या है, तो ये हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉन है, इसमें घूम रहा है, ठीक है सर, बोल दो यार, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन का क्या है, ये इलेक्ट्रॉन। बात समझ में आ गई। चलिए एक हाइड्रोजन अपन ने ये बना दिया, ठीक है ना। चलो अब दूसरा हाइड्रोजन बनाते हैं। अब दूसरा हाइड्रोजन जो है वो यहां पर बनेगा, पर वो रंग बिरंगा बनेगा। बोलो यस सर, है ना। ये दूसरा हाइड्रोजन अपने नया बना दिया, बोलो यस सर, कोई दिक्कत सवाल ही नहीं पैदा होता, क्योंकि अपन दिक्कत के लिए थोड़ी है यहाँ पर, अपन अच्छे रिजल्ट के लिए हैं। बात से भाई गुरुजी तो जोश में आ रहे हैं, राइट। चलो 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 आओ खेल खेलते हैं तगड़ा वाला। नाभिक को बेटा मैं थोड़ा और बड़ा बना रहा हूं आप लोगों को समझाने के लिए, राइट। नाभिक इतना बड़ा नहीं होता है, जैसा कि अपन ने बोर मॉडल पढ़ा, रदरफोर्ड मॉडल पढ़ा, अपन ने बहुत सारे मॉडल पढ़े, राइट। उसमें अपन ने जान लिया था कि नाभिक बहुत ही छुटका होता है। चलो आ जाओ, और जो है हम चलते हैं यहां पर, और जो है हम करते हैं कुछ खेल। कौन सा, ये देखो, अब ध्यान से देखना, इसका इलेक्ट्रॉन यहां रखा हुआ है, ठीक है। अब सुनो, <clears throat> इलेक्ट्रॉन को भी बाबू थोड़ा बड़ा बना रहे बेटा अपन, है ना, समझ में आपको आए इसीलिए इलेक्ट्रॉन इतना बड़ा नहीं होता है। <clears throat> हाँ बाबू, नाभिक जो है वो कैसा होगा आपका, तो बेटा पॉजिटिव होगा। दोनों के जो नाभिक है वो पॉजिटिव होंगे और दोनों के जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे होंगे आपके, नेगेटिव होंगे। नाभिक जो है दोनों के वो कैसे होंगे, पॉजिटिव होंगे, और दोनों के जो इलेक्ट्रॉन है वो नेगेटिव होंगे। इतना ठीक है, नाइन्थ क्लास वाली बात। चलो <clears throat> एक बात बताऊं, हायर Chemistry जैसा कुछ नहीं होता, हमको सिर्फ कॉमन सेंस और अपने नॉलेज को अपडेट करना होता है बस। हायर Chemistry आपको तब लगने लगती है जब आप कॉन्सेप्ट को समझते नहीं हो और क्या करने लगते हो, ध्यान से देखिएगा, आप उसको रटने लगते हो, राइट है, बोलो यस सर। चलो भैया, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये पॉजिटिव, ये पॉजिटिव। क्या कहता है रूल? रूल कहता है कि एक पॉजिटिव को हमेशा प्यार होता है एक नेगेटिव से। यह है यूनिवर्सल रूल, अपन इसको झुटला नहीं सकते। मतलब ये कि पॉजिटिव और नेगेटिव के बीच में तगड़ी वाली लव स्टोरी एग्जिस्ट करती है, खेल खत्म। अपने को नहीं सुनना किसी साइंटिस्ट वाइंटिस्ट की बात। बात समझ में आई? बोलो यस सर। चलो आज जाओ, खेल चालू करते हैं। अब होगा क्या, ध्यान से देखना, अब जो है होगा क्या, इसको हम हाइड्रोजन एच ए बोलेंगे और इसको हम हाइड्रोजन एच बी बोलेंगे, ठीक है। अब इसके नाभिक ने इसको खींच के रखा है, बोलो यस सर। इधर वाले भाई ने भी इसको खींच के रखा है, बोलो यस सर। पर जब ये एक दूसरे के पास आने लगते हैं, अब कोई रूल तो है नहीं, अब कोई रूल तो है नहीं कि ये वाला नाभिक इसको ही खींचेगा, उसको नहीं खींच सकता, बिल्कुल खींच सकता है। बात समझ में आई? तो होता क्या है, ध्यान से देखिएगा, <clears throat> होगा क्या, ध्यान से देखिएगा। मैं आपको इस टॉपिक के साथ स्माइल करने पर मजबूर करने की पूरी कोशिश करूंगा। बात समझ में आ रही है? बोला यस सर। देखो इस खेल को ध्यान से। अब होता क्या है कि उसका जो नाभिक होता है, है ना, अब देखो अपने घरों में क्या होता है, ध्यान से देखो अपने घरों में क्या होता है कि भाई बहनों के बीच में क्या होता है, कि अपनी तो चॉकलेट खाएंगे ही खाएंगे, या तो उसको छुपा के रखेंगे, और अपना जो भाई बहन है छोटा बड़ा जो भी, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता कि छोटा है कि बड़ा है, ज्यादा गैप यदि नहीं है एज में, तो अपनी तो आइसक्रीम में चॉकलेट खाएंगे ही खाएंगे, या तो छुपा के रखेंगे। सामने वाले की आइसक्रीम या चॉकलेट में पूरी नजर रहती है। मतलब ये कि आपका जो इंटरेस्ट है वो किसके साथ है, पड़ोसी के, आपके जो भाई बहन है, राइट, उसकी चॉकलेट या किसके साथ में है, तो हम कह सकते हैं कि सर किसके साथ में है, उसकी चॉकलेट या आइसक्रीम के साथ इंटरेस्ट है। या आप हो बोलो यस सर, या आपका भाई है बोलो यस सर, आपकी सिस्टर भी हो सकती है, है ना। चलो चलो चलो, और भैया सुनो, ये आपके पास एक चॉकलेट है, बोलो यस सर, यस सर बोलो यार चॉकलेट बना रहा हूं। वाह बोलो सर ऐसी चॉकलेट, अरे तो हाँ ठीक है ये लो। अब एक आपके पास भी चॉकलेट है और इस भाई के पास, आपके भाई के पास भी चॉकलेट है, आपके सिस्टर भाई जो भी मानना है आप मान लीजिए, राइट। अब सुनो होता क्या है, ध्यान से देखो, Chemistry छुपी है हमारे कारनामों में। क्या कह रहा हूं मैं, ध्यान से देखिएगा, Chemistry छुपी है हमारे कारनामों में। किसमें छुपी है? कारनामे, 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 कारनामे और खुरापात में छुपी है बहुत सारी Chemistry. क्या ये चॉकलेट जैसी दिख रही है? आप बोलोगे नो सर, कहां दिख रही है सर, बताओ ना सर, राइट। तो ये बिल्कुल भी चॉकलेट जैसा नहीं दिख रहा होगा, पर अज्यूम कर लो यार, अपन सब स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। चलो चलो, अपने पास दो चॉकलेट है, इधर भी उधर भी, ये अपना ए हो गया, वो आपका बी हो गया। अब ध्यान से देखो, क्या ऐसा होता है, प्रैक्टिकल बात अपन करें तो, कि इस वाले चॉकलेट पे इस भाई की नजर रहती है और इस वाले चॉकलेट पे इसकी नजर रहती है। मतलब ये कि दोनों अपनी चॉकलेट को तो अपनी तरफ खींच के रखे ही रखे हैं, दूसरे की चॉकलेट पे क्या है, नजर है। बात समझ में आई? बोलो यस सर। कुछ ऐसा ही यहां पर होता है, बड़े ध्यान से इसको आप देखिएगा कि भैया इस इलेक्ट्रॉन को ये भाई अपनी तरफ खींचता है और इस इलेक्ट्रॉन को ये भाई अपनी तरफ खींचता है। कुछ वैसे ही जैसे आपके और आपके भाई ने एक दूसरे की चॉकलेट पर झपट्टा मारने की पूरी कोशिश कर ली थी। बात समझ में आ रही है? ये जो हुआ इसी को कहते हैं केमिकल बॉन्ड का बनना। ये जो हुआ इसी को हम कहते हैं केमिकल बॉन्ड का बनना। सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे से कनेक्ट कर देना, ये पूरा बॉन्ड तो नहीं हुआ ना। बात समझ में आई? सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन को दूसरे से कनेक्ट कर देना, भाई ये पूरा बॉन्ड हो ही नहीं सकता। एक इलेक्ट्रॉन दूसरे से कनेक्ट कैसे हो सकता है? ये सिर्फ रिप्रेजेंट करने का तरीका था। अंदर की जो कहानी है बाबू वो यहां पर है कि दोनों हाइड्रोजन के परमाणु, मैं लिख देता हूं, ध्यान से देखिएगा, तगड़ी वाली कहानी। तो कहानी क्या है, ध्यान से देखिएगा। भैया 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 सुनो, दोनों राइट, दोनों है ना हाइड्रोजन, किसकी बात हो रही है? हाइड्रोजन के परमाणु, किसकी बात हो रही है? दोनों हाइड्रोजन के परमाणु। हम बात किसकी कर रहे हैं? दोनों हाइड्रोजन के परमाणु की। दोनों हाइड्रोजन के परमाणु परस्पर, बात समझ में आई, दोनों हाइड्रोजन के परमाणु परस्पर एक दूजे के इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करेंगे। बोलो यस सर। क्या करेंगे? आकर्षित करेंगे। बोलो यस सर। बात समझ में आई। दोनों जो है क्या करेंगे? एक दूसरे को आकर्षित करेंगे। दोनों हाइड्रोजन के परमाणु एक दूसरे के इलेक्ट्रॉन्स को क्या करेंगे? आकर्षित करेंगे। अब इससे होगा क्या? ओ भैया इससे क्या होगा, ध्यान से देखो, तगड़ी वाली कहानी। ये रही कंडीशन। सवाल पैदा होता है कि इससे क्या होगा, तो इससे दोनों एक दूसरे के पास में आ जाएंगे। बोले यस सर। ठीक है, तो क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, क्या होगा, क्या होगा, क्या होगा। तो दो चीजें होंगी और दोनों चीजों पर अपने को फोकस करना है। पहला, पहला दोनों एक दूसरे के पास आ जाएंगे, दोनों जो है एक दूसरे के पास आ जाएंगे, राइट। बोलो यस सर। दोनों एक दूसरे के पास आ जाएंगे, दोनों जो है कुछ इसी तरीके से। यही तो chemical bonding है, भाई बहनों की, भाई भाई की, बहन बहन की आपस में जो बॉन्डिंग है, जिसमें थोड़ी तरकार है, यानी कि थोड़ा प्रतिकर्षण बल है, पर ध्यान से यदि देखा जाए तो बहुत सारा आकर्षण बल होता है। वो जो बॉन्ड होता है, राइट, वो कैसे होता है? दूसरे की चॉकलेट खींच के खाओ, बॉन्ड बनेगा, और नहीं बना तो लड़ाई हो जाएगी, पर उसके अंदर भी तो बॉन्डिंग है। बात समझ में आई? बोले यस सर। मिटा दो इसको यहां से, चलो चॉकलेट को भी मिटा देते हैं। इस प्रकार की ड्राइंग के लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूं। अपन Chemistry पर आते हैं, आ जाओ। चलो, तो दोनों एक दूसरे के पास आएंगे, यस और नो? दोनों एक दूसरे के पास क्या होंगे? आएंगे। और जब ध्यान से देखिएगा, जब राइट, जब दोनों एक दूसरे, किसकी बात हो रही है? परमाणु की बात हो रही है भैया, ठीक है, परमाणु की बात हो रही है बेटा, ध्यान से देखना। दोनों एक दूसरे के पास में आएंगे, बोलो यस सर। दोनों एक दूसरे के पास आएंगे और जब दोनों एक दूसरे में समा जाएंगे, मतलब ऐसा नहीं कि एग्जैक्टली अंदर चले गए, राइट, जो दो, जब दोनों एक दूसरे के बिल्कुल करीब आ जाएंगे, समा जाएंगे, इसी को हम बोलेंगे दोनों के बीच में हुई एक Chemistry, यानी कि बॉन्डिंग, राइट। चलो में समा जाएंगे, दोनों एक दूसरे में समा जाएंगे। अब इसका मतलब क्या है इसको अपन समझते हैं, ध्यान से देखिएगा। दोनों के इलेक्ट्रॉन बादल, इलेक्ट्रॉन क्या, इलेक्ट्रॉन बादल यानी कि क्लाउड, दोनों के इलेक्ट्रॉन क्लाउड यानी कि इलेक्ट्रॉन बादल मर्ज हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे? मिक्स हो जाएंगे, राइट, मिक्स हो जाएंगे। बात समझ में आ रही है? कैसे हो जाएंगे? मिक्स हो जाएंगे। कैसे हो जाएंगे? मिक्स हो जाएंगे। तो दोनों के इलेक्ट्रॉन बादल आपस में मिक्स हो जाएंगे। अब जब दोनों के इलेक्ट्रॉन बादल आपस में मिक्स हो जाएंगे तो इसी को हम बोलेंगे क्या? Chemical bonding. इसी को हम क्या बोलेंगे? इससे दो चीजें होंगी। पहला, ऊर्जा बाहर निकलेगी, बोलो यस सर, ऊर्जा कैसी होगी? बाहर होगी, और यही कहलाती है chemical bonding. यही क्या कहलाती है? Chemical bonding, जैसे हम लोग कहते हैं रासायनिक आबंधन। बात समझ में आई? बोलो यस सर। तो ऊर्जा होगी बाहर और यही कहलाती है, ध्यान से देखिएगा और बढ़िया से इसको अपनी कॉपी में नोट कीजिएगा, रासायनिक आबंध। इसको करो नोट, रगड़ते हैं इस टॉपिक को बहुत तगड़े तरीके से, जल्दी से नोट किया जाए, हरी अप। चलिए बढ़िया से आपने इसको टीप लिया है और भैया ये कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है क्योंकि अब दोनों हाइड्रोजन के इलेक्ट्रॉन एक दूसरे के आकर्षण बल के कारण पास पास में आ रहे हैं। तो इसका जो असर है, राइट, इसका जो असर है वो बेसिकली कैसा होगा, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहली बात तो ये कि ऊर्जा बाहर निकलेगी, सबसे पहली बात तो ये कि ऊर्जा बाहर निकलेगी और दूसरा इनके बीच में बनने वाला है रासायनिक आबंध, और वो कैसा बनेगा उसको बड़े ध्यान से आप सभी सुनेंगे, राइट, <coughs> ध्यान से देखिएगा। तो भैया एक हाइड्रोजन ये वाला है, बोलो यस सर, और उसके पड़ोस में दूसरा हाइड्रोजन यहां पर आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? ऐसा नहीं कि पूरा उसके अंदर मर्ज हो जाएगा और ऐसा नहीं कि बहुत दूर रहेगा, मतलब ये कि वो लगभग जो है यहां पर ऐसे आ जाएगा। बात समझ में आ रही है? बोलो yes sir, right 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 right. और अब देखिएगा, अब देखिए ये और ये देखिए ये, बात समझ में आई? बोलो यस सर। चलो इस तरीके से हम दोनों के जो है नाभिक भी बनाने वाले हैं और भैया नाभिक बनेगा इसका यहां पर, ठीक है, इसका नाभिक यहां पर बन गया, इसका नाभिक हमने इधर पे बना दिया। और अब सवाल पैदा होता है कि जो दोनों के इलेक्ट्रॉन है, सवाल पैदा होता है कि जो दोनों के इलेक्ट्रॉन है वो बेसिकली किस तरीके से घूम रहे होंगे और कहां पर होंगे। तो ध्यान से देखिएगा, दोनों के इलेक्ट्रॉन्स को भी अपन बना देते हैं, राइट। दोनों के जो इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक यहां पर होगा, एक यहां पर होगा, और ये इलेक्ट्रॉन्स जो हैं इस तरीके से घूम रहे होंगे। कैसे? तो देखो इलेक्ट्रॉन जो है वो इस तरीके से घूम रहे होंगे, यहाँ से जाएंगे, ऐसे जाएंगे, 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 फिर ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर ऐसे जाएंगे, फिर ये यहाँ से ऐसे जाएंगे, फिर ये यहाँ से ऐसे जाएंगे। तो इलेक्ट्रॉन जो है वो इस तरीके से घूम रहे होंगे और इसी को हम कहते हैं ओवरलैपिंग। मतलब ये कि एक परमाणु जो है दूसरे परमाणु के साथ क्या हो गया भैया, मर्ज हो गया, और दोनों के नाभिक के बीच में कुछ ना कुछ अंतर तो होगा, बिल्कुल होगा। और ये जो होगा दोनों के नाभिक के बीच का <coughs> कैसा होगा, मिनिमम डिस्टेंस होगा, मतलब कि ये न्यूनतम अंतर होगा। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। और ये अंतर कैसा होगा, न्यूनतम होगा। बात समझ में आई। और ये जो न्यूनतम अंतर होगा, ठीक है, जिस पर जिस पर ये सबसे ज्यादा स्थिर रहेगा, सबसे ध्यान से देखिएगा, सबसे ज्यादा कैसा रहेगा, तो भैया स्थिर रहेगा। सबसे ज्यादा कैसा रहेगा तो स्थिर रहेगा, सबसे ज्यादा कैसा रहेगा तो स्थिर रहेगा। बड़े ध्यान से देखिएगा, सबसे ज्यादा कैसा रहेगा तो स्थिर रहेगा। और अब ध्यान से देखिए कि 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 ये जो दो नाभिक आप लोगों ने बनाए थे, जिसमें ये दोनों पॉजिटिव थे, ये दोनों पॉजिटिव थे, इलेक्ट्रॉन आपके नेगेटिव थे। अब ज्यादा भी नहीं कर सकते आप, तो बहुत ज्यादा पास भी नहीं ला सकते और बहुत ज्यादा दूर भी नहीं ले आ सकते। बात समझ में आ रही है? मतलब एक फिक्स्ड अंतर रहेगा जिस पर वो सबसे ज्यादा क्या रहेगा, स्थिर रहेगा। उस डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलेंगे, बड़े ध्यान से सुनिएगा, उस डिस्टेंस को हम लोग बोलेंगे are not. बहुत पास आएगा तो नाभिक नाभिक प्रतिकर्षण करेंगे, बात समझ में आ रही है। बहुत दूर रहेगा तो आबंध नहीं बन पाएगा। तो ये सब कॉमन सेंस वाली बातें हैं, इसको ध्यान से सुनिए। बहुत दूर रहेगा तो बॉन्ड नहीं बन पाएगा, बहुत पास आएगा तो इससे पता है क्या होगा, बहुत पास यदि आएगा राइट, तो इससे जो है, इससे जो है, इससे जो है प्रतिकर्षण बल बढ़ जाएगा। मतलब दूरी ना तो बहुत ज्यादा होगी, दूरी ना तो बहुत कम होगी, दूरी जो है वो एकदम एग्जैक्ट डिस्टेंस पर होगी और इसके कारण, इसके कारण वो सबसे ज्यादा स्थिर होगा। और वो जब सबसे ज्यादा स्थिर होगा तो सबसे ज्यादा जो ऊर्जा है वो बाहर निकलेगी। बात समझ में आ रही है? इसका मतलब ये कि डिस्टेंस कम भी नहीं होना चाहिए, ज्यादा भी नहीं होना चाहिए, भैया डिस्टेंस जो है वो बिल्कुल फिक्स्ड होना चाहिए। बात समझ में आ गई? बोलो यस सर। इसको कॉपी में बढ़िया तरीके से नोट किया जाए, नोट नोट किया जाए, ठीक ठीक है जी। चलो अब इससे इसको समझेंगे कैसे, इसको हम ग्राफ के माध्यम से समझते हैं बेटा। ध्यान से देखिएगा, अपने पास एक तगड़ा वाला ग्राफ है, ये लो। ये ग्राफ आपको याद रखना है क्योंकि ये ग्राफ जो है कई बार जे डबल ई, neet और भी जो बहुत सारी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होती है वहां पर पूछ लिया जाता है। ध्यान से देखिएगा, ठीक है। ये जो दूरी है, आबंध की जो लंबाई है, राइट, ये है आपकी are not. क्या है? Are not. क्या आपको ग्राफ दिख रहा है? बोलो यस सर। क्या आपको यहां पर अंतर्नाभिक दूरी दिख रही है, मतलब दो नाभिकों के बीच की दूरी, राइट। चलो तो एक्स एक्सिस पर अंतर्नाभिक दूरी दिख रही है और वाई एक्सिस जो है, और वाई एक्सिस जो है उस पर ऊर्जा दिख रही है, राइट। और ऊर्जा कैसी है, ध्यान से देखिए, ये जीरो है तो ऊपर की तरफ पॉजिटिव होगी और यहां पर नेगेटिव होगी। और जैसा कि हम जानते हैं कि जब किसी अभिक्रिया में ऊर्जा बाहर निकलती है तो उसको हम लोग ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया कहते हैं, और इसका मतलब यह होता है कि हम उसको नेगेटिव लेंगे। तो ध्यान से देखिएगा, <coughs> दोनों नाभिक बहुत दूर दूर थे, दोनों आपके जो परमाणु हैं नीले कलर से आपको दिख रहे होंगे, आसमानी कलर से, राइट, ये पहले दूर थे, दूर थे तो बॉन्ड यानी कि आबंध कैसा था, वीक था। फिर जैसे आपने दोनों को थोड़ा पास लाया, ठीक है, तो और ऊर्जा निकली। देखो दूर थे तो बिल्कुल भी ऊर्जा नहीं निकली थी, पृथक्करण जो ऊर्जा थी, देखो वाई एक्सिस पर आपकी ऊर्जा है और एक्स एक्सिस पर आपकी दूरी है। जैसे जैसे आप पास लेकर आ रहे हो, जैसे जैसे आप पास लेकर आ रहे हो तो ऊर्जा ज्यादा से ज्यादा निकल रही है। ज्यादा ऊर्जा निकलने का मतलब ज्यादा स्थिरता। बात समझ में आई? कोई ऐसी अभिक्रिया है जो कि ऊष्माक्षेपी है, यदि ज्यादा ऊर्जा निकल रही है इसका मतलब यह हुआ कि ज्यादा से ज्यादा स्थिरता होगी। बात समझ में आई? बोलो यस सर, राइट। अब देखो तो पास लाए, पास लाए, पास लाए, इससे हम यहां पहुंचे, इससे हम यहां पहुंचे। ये वो सिचुएशन है कि यहां पर मैक्सिमम ऊर्जा जो है, एनर्जी जो है वो बाहर निकलेगी। कितनी? 423.8 किलो जूल पर मोल, 435.8 किलो जूल पर मोल। बात समझ में आ रही है? तो आप पास लेकर आते गए तो एक परमाणु दूर था, फिर पास आया, फिर बहुत पास आ गया, और इस तरीके से यहां से <clears throat> अधिकतम ऊर्जा जो है वो कैसी हो रही है, बाहर निकल रही है। बात समझ में? आप और पास लेकर आए, आप जब और पास लेकर आए तो ऊर्जा फिर कम निकलने लगी। एक टाइम बाद तो ऐसा हो गया कि इसके बाद तो आगे बढ़ेगा ही नहीं, इसके बाद तो वो दोनों एक दूसरे के पास आएंगे ही नहीं आएंगे, क्योंकि नाभिक नाभिक बहुत पास में आ जाएंगे, राइट, तो उनके बीच में प्रतिकर्षण बल जाएगा। और पास में लाना चाहते हो तो आपको ऊर्जा देनी पड़ेगी। ये कह लो कि इससे वो आगे आएंगे ही नहीं, बात खत्म हो गई। ठीक है, तो ऐसा प्रत्येक परमाणु के अणु के लिए अलग-अलग ग्राफ होगा। आपको बस ये याद रखना है कि ये अधिकतम आपकी जो ऊर्जा है वो तब बाहर निकलेगी, जितनी ऊर्जा बाहर निकलेगी उतनी जो है स्थिरता आएगी, और इससे ज्यादा नाभिक पास में नहीं आ सकते। मतलब आपको लग रहा है कि सर एक काम करते हैं ना, एक नाभिक यहां रखते हैं फिर दूसरा उसके अंदर फिक्स कर देते हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता। बात समझ में आई? तो ये जो अभी अपन ने पढ़ा, यहां से अपन ने एक चीज समझी कि परमाणु, ध्यान से देखना क्या सीखा हम लोगों ने, बड़े ध्यान से देखिएगा कि जो परमाणु है, राइट, परमाणु आपस में, ध्यान से देखिएगा, परमाणु आपस में मिक्स हो रहे हैं, परमाणु आपस में क्या हो रहे हैं, मिक्स हो रहे हैं, बस खत्म बात। परमाणु आपस में मिक्स हो रहे हैं। और सुन लो इसको ध्यान से, ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि ये पूरा चैप्टर ही ऐसा है, आपको आपने हर वीडियो में इसमें देखा होगा, ये पूरा ऐसा चैप्टर है जो CUET, JEE और neet वालों का फेवरेट है। बात समझ में आ रही, कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप स्टेट बोर्ड की परीक्षा दे रहे हो या नहीं दे रहे हो, उसमें भी ये फेवरेट है, राइट, नोट कर लो। <coughs> तो परमाणु आपस में मिक्स हो रहा है, ये जो कहानी है इसको भी बढ़िया से अब नोट कर लें, अब ग्राफ आपके समझ में आ रहा होगा, राइट है कहानी, सिंपल है कहानी, मजेदार है कहानी। इस जगह पर वो सबसे स्टेबल होगा क्योंकि अधिकांश ऊर्जा जो है वो क्या हो रही है, बाहर निकल रही है, राइट। बोलो यस सर, नोट करो बढ़िया से, चलो कर लिया, ठीक, आ जाओ। तो अब कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वहां जितने पॉइंट्स लिखे हुए हैं वो ऑलरेडी आपके दिमाग के अंदर है। और यार एक बात बताओ, ये क्या था, ये ये जो बनाया गया है ये एक परमाणु के लिए है, ये दूसरे परमाणु के लिए। यदि आप ध्यान से देखेंगे तो रुको, एक हाइड्रोजन ये है ए वाला, तो ये उसका इलेक्ट्रॉन है, बोलो यस सर। एक हाइड्रोजन ये है तो ये उसका इलेक्ट्रॉन है, बोलो यस। इलेक्ट्रॉन से बनेगा ऐसा ऐसा कुछ। तो ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं, अपने पास एक बढ़िया रंग बिरंगा डायग्राम है, आप ये वाला बनाओ, कहां वहां उसके चक्कर में पड़ते हो। बात समझ में आ गई, बोलो यस सर। और ये जो कहानी यहां पर दी हुई है ये बड़ी ही इंटरेस्टिंग है, इसको अपनी कॉपी में करोगे नोट, मत करो, वैसे लिख चुका हूं मैं, है ना। चलो बात करने वाले हैं कक्षक अतिव्यापन अवधारणा, जिसको हम बोलते हैं ऑर्बिटल्स का ओवरलैप करना। क्या कहते हैं? तो भैया इसको हम कहते हैं ऑर्बिटल्स का, ऑर्बिटल्स का ओवरलैप करना। इसको हम क्या कहेंगे, राइट, हम कहेंगे बाबू ऑर्बिटल्स का ओवरलैप। अब आप बोलोगे सर ओवरलैप, अरे मिक्स होना रे बाबा, मिक्स होना, मिक्स होना, मिक्स होना, राइट, ऑर्बिटल्स का ओवरलैप होना या फिर मिक्स होना, दैट्स ऑल। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है, राइट। चलिए तो हम पढ़ने वाले हैं कि ऑर्बिटल्स किस तरीके से ओवरलैप होती है। अच्छा चलो देखते हैं, ठीक है। अब ये पढ़ने के लिए अपने को जाना पड़ेगा कहां, कक्षक। कौन सा शब्द आया बीच में, कक्षक। और हम इतने खतरनाक हैं ना, राइट, अपना कॉन्सेप्ट ऐसा अपन ने बना रखा है कि जैसे एक शब्द आता है, पिछले पुराने कॉन्सेप्ट निकल निकल कैसे लीक होते हैं बेटा, दिमाग से कैसे होते हैं, लीक होते हैं। जैसे ही कॉन्सेप्ट आया, पिछले जो कॉन्सेप्ट हैं वो बिल्कुल दिमाग से लीक होने चाहिए, निकल निकल कर बाहर आते हैं। कैसे, सुनो ध्यान से। अब ये करने से पहले ना रुको, आपको एक तगड़ी वाली चीज बताता हूं, तगड़ी तगड़ी वाली चीज क्या है वो तगड़ी चीज देखो, एस कक्षक जानते हो? बोलो यस सर। कोई दिक्कत वाली बात? बोलो नो सर। चलो एस कक्षक जो है उसको हम कैसे बनाएंगे वो ध्यान से आप देखिएगा। और हमारे पास पी कक्षक है बेटा, एस कक्षक है और हमारे पास कौन सा है? तो बाबू पी कक्षक है, पी कक्षक, ठीक है। एस कक्षक है और क्या है हमारे पास? पी कक्षक है। अब एस कक्षक जो है उसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? आप बोलोगे सर इसमें इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे? तो भैया इसमें दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? दो ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं। बात समझ में आ रही है। पर यदि हम पी कक्षक की बात करेंगे, राइट, यदि हम पी कक्षक की बात करेंगे तो इसमें कितने इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं? तो उसमें छह आ सकते हैं। कुल पी कक्षकों की यदि हम बात करें तो, राइट, एक में तो दो ही आएंगे, वैसे छह आ सकते हैं, है ना। अब देखो तो एक तो यहां आ जाएगा, बोलो यस सर। एक बाबू यहां आ जाएगा, बोलो यस सर। ठीक है जी, तीन कक्षक। अब सुनो, आपको यदि ये कहानी याद हो तो यहां पर अपन दो इलेक्ट्रॉन्स बनाएंगे, तगड़े वाले, तगड़े वाले, यहां पर अपन दो इलेक्ट्रॉन्स बनाएंगे। चलो, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, यहां पर पहला, दूसरा और तीसरा। जैसा कि आप जानते हो कि पहले सिंगल सिंगल ऑर्बिटल जो है वो भरी जाएगी, राइट, बोलो यस सर। और भैया फिर चौथा इलेक्ट्रॉन, पांचवा इलेक्ट्रॉन और यहां पर जो है छठवां, क्या कह रहा हूं ध्यान से देखिएगा, पांच के बाद क्या आता है? छह। वाह सर क्या बात कर रहे हो, पांच के बाद क्या आएगा? छह। तो पांचवें के बाद छठवां इलेक्ट्रॉन यहां पर आएगा ही आएगा। बात समझ में आई? अब जैसा कि आप जानते हो यहां तो एक कक्षक है, यहां पर तीन है, और इन सब के हम लोगों ने नाम भी दे रखे हैं। कौन से कौन से नाम है ध्यान से देखिएगा भैया, पी एक्स है, ये पी वाई है और ये पी जेड है। <clears throat> अब सवाल पैदा होता है इनको हम ऐसा नाम क्यों देते हैं, राइट। एक और कहानी आपको क्लियर होगी, आप यदि जानते होगे तो ये m बराबर, ध्यान से देखना, ये m बराबर बेटा आपका माइनस वन है, ये शून्य है और ये प्लस वन है। इस तरीके से इसका जो m बराबर है वो आपका शून्य है। ये सब अपन ने पढ़ लिया है। सवाल पैदा होता है ये कक्षक की आकृति कैसी होगी, सवाल पैदा होता है कक्षकों की आकृति कैसी होगी, राइट। तो अगला जो सवाल आपके सामने लाया जा रहा है उसमें आपको बताना है कि कक्षकों की आकृति, कक्षकों की, कक्षक क्या होते हैं? वो रास्ता जिसमें, ध्यान से देखिएगा, वो रास्ता जिसमें इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, वो रास्ता जिसमें इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे हैं, बोलो यस सर, राइट, ठीक। चलो कक्षकों की, कक्षकों की की आकृति, कक्षकों की आकृति कैसी होगी? बात समझ में आई? चलो इस सवाल का भी हम जवाब देते हैं, ठीक है। तो अब S जो रहेगा उसकी जो आकृति होगी वो होगी स्फेरिकल। कैसी होगी? गोलाकार, यानी कि स्फेरिकल। इसका मतलब क्या है समझते हैं। देखो <coughs> हम बीच में एक नाभिक बनाते हैं, राइट? बोला यस सर। ध्यान से देखना, हमने बीच में एक नाभिक बनाया हुआ है यहां पर, और भैया ये जो बीच में हमने नाभिक बनाया हुआ है, राइट, इसके आसपास जो इलेक्ट्रॉन है, इसके आसपास जो इलेक्ट्रॉन है, राइट, इसके आसपास जो इलेक्ट्रॉन है वो कैसे घूम रहा है, तो बड़े ध्यान से देखिएगा, ऐसे भी घूमेगा और बाबू ऐसे भी घूमेगा। तो ये जो है किसकी आकृति होगी आपके एस के लिए। मतलब सीधी बात यह कि इलेक्ट्रॉन जो है वो गोलाकार घूमेगा, खत्म बात। इलेक्ट्रॉन जो है वो कैसा घूमेगा, किसमें, ऊर्जा कक्षा में, यानी कि कक्षक में कैसा घूमेगा, गोलाकार घूमेगा। फिर आप बोलोगे सर ये डिब्बे का मतलब क्या है? बाबू ये सिर्फ रिप्रेजेंटेशन है बेटा। ये क्या है? ये सिर्फ आपका रिप्रेजेंटेशन है। ये क्या है? तो ये सिर्फ आपका रिप्रेजेंटेशन है। कहानी क्या है ध्यान से देखिएगा, इलेक्ट्रॉन गोलाकार घूमेगा। बात समझ में आई? बोलो यस सर। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। सवाल पैदा होता है कि सर अब ये तो बताओ P X P Y P Z का मतलब क्या है? अच्छा वहां दो इलेक्ट्रॉन घुमाने, रुको घुमाता हूं। यहां दो इलेक्ट्रॉन घुमाने हैं, ये घुमा दिया, ऐसे ही इलेक्ट्रॉन घूमते रहेंगे, ठीक। अब सवाल पैदा होता है कि इधर की तो बताओ गुरुजी, इधर की कहानी क्या है? तो ध्यान से देखिएगा, इधर भी नाभिक होगा। ये लो, ये बनाया मैंने नाभिक। क्या बनाया मैंने? बोलो यस सर, नाभिक। अब सवाल पैदा होता है कि जो इलेक्ट्रॉन है, अच्छा रुको रुको रुको, आपको ना एक जादू दिखाता हूं, ध्यान से देखना, इस एरो को मेरे को मिटाने दो जरा। जादू, तगड़ा वाला जादू बाबू, तगड़ा वाला, ठीक है। अब सवाल पैदा होता है कि जो इलेक्ट्रॉन है वो नाभिक यानी कि न्यूक्लियस के आसपास किस तरीके से घूम रहा है। ये जानते हो कि कैसा घूम रहा है, ये जानते हो कि घूम रहा है। अब हम ये जानेंगे कि कैसा घूम रहा है, तो उसके लिए अपन को यहां पर क्या बनाना पड़ेगा, नाभिक। ये बनाया नाभिक। बात समझ में आ गई। हम क्या करने वाले हैं, ध्यान से देखिए, पी एक्स पी वाई और पी जेड यदि आपको दिख रहा है, राइट, बोलो यस सर। तो पहले अपन पी एक्स पी वाई और पी जेड बना लेते हैं, आ जाओ, ठीक है जी, बोलो यस सर। कोई दिक्कत? बोलो नो सर। तो भैया ये बन गया आपका, थोड़ा और दूर बनाते हैं, पी वाई, ये बन गया आपका पी एक्स और ये बन गया आपका पी जेड। ओ भैया पी जेड मतलब ये वाला, उसको अपन ऐसे दर्शाते हैं, पर मैं थोड़ा ना दूर बनाऊंगा उसको। ये बन गया आपका पी जेड। कोनो दिक्कत, कोई दुख दर्द, कोई सवाल पैदा हुआ? बोलो नो सर। चलिए अब कैसे घूमेगा वो समझ लेते हैं। इसके लिए जो नाभिक है इसको अपन थोड़ा सा बड़ा बनाते हैं ताकि आपको कॉन्सेप्ट बढ़िया से क्लिक कर जाए।
ये बना दिया अपन ने नाभिक को थोड़ा सा बड़ा। बात समझ में आई। अब इलेक्ट्रॉन इसके आसपास कैसे घूमेगा, बड़े ध्यान से इसको आप सुनिएगा और इस पूरी कहानी का मजा लीजिएगा, राइट। भैया इलेक्ट्रॉन जो है ना वो ऐसे घूमेगा, कैसे घूमेगा, ऐसे घूमेगा। देखो ये आपका Y का इलेक्ट्रॉन है, ये ऐसा आकर ये ऐसा घूमेगा बेटा, और ऐसे तो ऊपर से चला जाएगा, राइट। तो ध्यान से सुनो, हम इसको ऐसे बनाते हैं, ठीक है, हम इसको ऐसे बनाते हैं कि ये Y का इलेक्ट्रॉन है, ये यहां से ऐसा आएगा और ये इस तरीके से घूमेगा, ऊपर बड़ा नीचे छोटा, रुको, हम्म, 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 हाँ, ये नाभिक के आसपास इस तरीके से जो Y वाला इलेक्ट्रॉन है वो घूमेगा। कितने इलेक्ट्रॉन है इसमें? दो इलेक्ट्रॉन है। अरे भाई सीधी बात, यदि ये नाभिक है तो ऐसा ऊपर से निकल के आएगा, फिर ऐसा जाएगा, फिर ऐसा जाएगा। बात समझ में आई। इसी तरीके से जो X वाला इलेक्ट्रॉन है उसका भी अपन बनाते हैं। पहले इसमें अपन थोड़ा रंग वंग भर देते हैं, है ना। चलो आ जाओ, बोला यस सर, कोई कहानी समझ में आई कि नहीं? बोला यस सर। सिंपल है यार, अपन क्या देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉन कैसे घूमेगा, खत्म बात, ठीक है। चलो तो ये किसका इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, ध्यान से देखिएगा, ये आपके Y का इलेक्ट्रॉन घूम रहा है। चलो अपन लिख भी देते हैं, क्यों लिख देते हैं, क्योंकि अपने को पता है। तो ये Y का इलेक्ट्रॉन हो गया, बोला यस सर। ये X का इलेक्ट्रॉन हो गया, बोला यस सर। ये Z का इलेक्ट्रॉन हो गया, बोला यस सर। कोई दिक्कत, सवाल ही नहीं पैदा होता, गर्दा उड़ा देंगे बिल्कुल। आ जाओ। <clears throat> अब हमने बना दिया है, अब कौन से वाले रंग से बनाया जाए? चलो नीला कलर और फेवरेट कलर, चलो आ जाओ, नीले रंग से बनाते हैं एक्स वाला इलेक्ट्रॉन, ठीक है जी। तो ये ऐसा गया यार, थोड़ा ना ऐसा, हाँ ये ऐसा गया ये, और ये ऐसा आ गया, तो अपन इसको ऐसा बना देते हैं। तो ये बन गया आपका कौन सा वाला इलेक्ट्रॉन, ध्यान से देखिएगा, राइट। तो भैया ये आपका इलेक्ट्रॉन बन गया कौन सा वाला, ये आपका एक्स वाला इलेक्ट्रॉन। बस मेरे को बना लेने दो, बस बेटा एक मिनट, हाँ बस बना लेने दो, बस जरा बना लेने दो, बात समझ में आई। एक और बनाते हैं जेड वाला इलेक्ट्रॉन, उसको हम बनाएंगे किससे, पीले कलर से बना दे, नहीं यार वो हो गया, हरे कलर से बनाते हैं। चलो तो इसको अपन बनाते हैं ग्रीन कलर से, ये ऐसा बना दिया अपन ने, है ना। थोड़ी नाइंसाफी हो रही है इसके साथ में, होने नहीं देंगे बिल्कुल अपन, सारे ऑर्बिटल्स अपने लिए बराबर हैं, बोलो यस सर। और भैया ये लो, ये लो, ये लो, राइट, बोलो यस सर।
बोले यस सर। अब एक काम करते हैं, नाभिक बड़ा अजीब सा फील कर रहा है तो नाभिक को भी अपन बना देते हैं। चलो ये था बेसिकली वो नाभिक, बात समझ में। इस तरीके से जो इलेक्ट्रॉन है वो बेसिकली आसपास घूम रहे होते हैं, राइट। इसको अपन कहते हैं इलेक्ट्रॉन क्लाउड। क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन क्लाउड। बात समझ में आ गई, बस पूरा खेल यहीं छुपा हुआ है। चलो बाबू इलेक्ट्रॉन्स बना देते हैं, ध्यान से देखिएगा। तो भैया इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन यहां पर तो दूसरा वाला यहां पर, छह इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं, ऐसे घूमते हैं, इस रास्ते में इलेक्ट्रॉन घूम रहे होते हैं नाभिक के आसपास। हम समझाने के लिए ऐसे बनाते हैं, जो कि आपको घबराने वाली कोनो बात नहीं है। दो इलेक्ट्रॉन अपन ने यहां बना दिए, चलो, और दो इलेक्ट्रॉन हम लोग यहां पर और यहां पर बना लेते हैं। कोई दिक्कत? सवाल ही नहीं पैदा होता। नाम लिखेंगे भैया, ऐसा थोड़ी काम चलेगा, नाम लिखेंगे सबका अपन, है ना। आ जाओ, इसका नाम क्या होगा? ध्यान से देखिएगा, पी वाई, इसका नाम क्या होगा? पी जेड, और इसका नाम क्या होगा? P x. Clear है? तो क्या आपको वो गोलाकार और ये जो पी में आपके जो कक्षक थे ये समझ में आए? बात समझ में आई कि नहीं आई? अब क्या होता है, अब ऐसा यार बड़ा कॉम्प्लिकेटेड दिखता है, तो हम इसको ना समझाने के लिए पता है कैसे बनाते हैं, देखो, ठीक है। तो हम इसको थोड़ा आसान तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं, और आसान तरीके से ये रिप्रेजेंट कुछ ऐसा होगा, ध्यान से देखिएगा, राइट। आसान तरीके से हम इसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा, मस्त वाली ये कहानी है। चलो <clears throat> नाभिक थोड़ा छोटा डायग्राम बनेगा भैया, एक मिनट रुको, बताते हैं इसको जरा अभी अपन, रुको। डायग्राम थोड़ा छोटा बनेगा, ठीक है, जगह कम है इसीलिए, है ना। बोलो यस सर। इसको कैसा बनाएंगे? आसान तरीके से हम इसको डिजाइन करने वाले हैं, और दिखेगा कैसा वो देख लेते हैं। चलो आ जाओ। <clears throat> तो यहां पर जो है हमने नाभिक बना दिया है, बोलो यस सर। और जो है <clears throat> हम्म और जो है हम भैया Z बनाएंगे पहले, ये बना Z, थोड़ा गड़बड़ बन गया बाबू, ये बना Z। अरे यार रुको रुको रुको, बनेगा तो एकदम तगड़ा, सही है। बोलो यस सर, थोड़ा और, बोलो यस सर, थोड़ा और, रुको, ये लो, और थोड़ा स्क्वीज कर देते हैं और थोड़ा ऐसा खींच लेते हैं, थोड़ा यार ऐसा कर देते हैं, चलो ज्यादा समय नहीं लेंगे, है ना, इसको अपन ऐसे कर देते हैं, थोड़ा आगे शिफ्ट कर देते हैं, इतना तो कर लोगे, मतलब आप पेन से तो बना ही लोगे, है ना। ये बन गया अपना Z, ठीक है। चलो now it's time for Y, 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 this Kolaveri D. चलो Y के लिए बनाने वाले हैं अपन लोग, है ना। चलो आ जाओ, Y का तो मुझे लगता है सीधे ही बन जाएगा, हाँ ऑलमोस्ट बन गया है। और हम बात करेंगे किसकी, Z की, तो Z वाला भी बनाते हैं, सॉरी Y बन गया, Z बन गया, X वाली बात करते हैं। चलो X वाला बनाते हैं। क्या ये डायग्राम आपने कभी देखा है? बोलो यस सर, क्योंकि एक ऐसा डायग्राम है जिसको हम हर कोई Chemistry फिजिक्स की किताबों पर देखते हैं, जहां पर भी भैया न्यूक्लियर Chemistry या क्वांटम Chemistry वाली बात आएगी उधर पे ये आना ही आने वाला आपका जो है क्या है, कह सकते हो डायग्राम है। और इलेक्ट्रॉन्स को अपन कैसे बनाते हैं, तो भैया ये तो शक्तिमान बन गया है। चलो इलेक्ट्रॉन को अपन ऐसे बनाते हैं बेटा, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां। क्या इस तरीके का आपने कोई डायग्राम देखा है? बोलो यस सर। वो एक्चुअल डायग्राम नहीं है, एक्चुअल ये है, पर ऐसा बनाएंगे तो क्लास छोड़ के चले जाओगे। बोलो यस सर। इसीलिए क्या करते हैं हम किताबों में आसानी से वैसे बनाते हैं, वो भी यदि आपको कॉम्प्लिकेटेड लगता है तो फिर हम ऐसे बनाते हैं। बात समझ में आ गई? बढ़िया से ड्रॉ किया जाए, ठीक। चलो बढ़िया से आप इसको ड्रॉ करने वाले हैं, क्योंकि अब इसके बाद की जो कहानी है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। बात समझ में आ रही है? बोला यस सर। अब हम ये देखेंगे कि जब बॉन्डिंग होती है, राइट, अब हम ये देखेंगे कि जब बॉन्डिंग होती है तो उसका मतलब होता क्या है, ठीक है। चलो देखेंगे, आओ कैसे देखेंगे, बड़े ध्यान से देखिएगा, मस्त वाली ये बात। देखो बेटा, अब हम कह रहे हैं कि भैया हाइड्रोजन का अणु जब बन रहा है, राइट, तो इसमें हो क्या रहा है? तो आप बोलेंगे सर हमारे पास एक हाइड्रोजन है और हमारे पास एक और हाइड्रोजन है, इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन है, इसका भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास वन एस वन है, इसको हम ऑर्बिटल में दर्शाएंगे तो हम इसको अच्छा डायग्राम बनाएंगे, तो रुको जरा बनाते हैं। तो आप बोल रहे हो सर इसको हम ऑर्बिटल में दर्शाएंगे तो हम ऐसा बना देंगे, हम इसको भी ऑर्बिटल में दर्शाएंगे तो हम इसको ऐसे बना देंगे, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बना देंगे, यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन बना देंगे, और दोनों को जब हम आपस में जोड़ने की कोशिश करेंगे तो कैसा दिखेगा वो देख लेते हैं। बात समझ में आई? क्योंकि दोनों को यदि हम जोड़ेंगे तो H2 का मॉलिक्यूल बन जाएगा। बात समझ में आई? तो इसको हम रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, बड़े ध्यान से देखिएगा। इसको हम कहते हैं, अच्छा बताओ क्या गोलाकार होता है? बोलो यस सर। यदि गोलाकार होता है तो गोले गोले बनाने का खेल खत्म। चलो तो हमने क्या किया, ध्यान से देखना, एक गोला हमने यहां बनाया, एक गोला हमने यहां पर बनाया, दोनों गोले हमारे बराबर होंगे क्योंकि एक गोला हमने यहां पर बनाया, बोलो यस सर, एक गोला हमने यहां पर बनाया, बोलो यस सर, राइट। और इसको हम क्या बोलेंगे, कॉमन सेंस क्या कहने के लिए आपको मजबूर कर रहा है, राइट। तो आप इसको क्या बोलोगे, आप इसको बोलोगे एस एस मिक्सिंग।
यस सर बोल दो यार, क्योंकि ये भी आपका हाइड्रोजन है, ये भी आपका हाइड्रोजन है, इलेक्ट्रॉन वगैरह अब नहीं बना रहे अपन। तो एक हाइड्रोजन जब दूसरे हाइड्रोजन के साथ मिलता है, राइट, बोलो यस सर, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये हो गया आपका एस एस मिक्सिंग। कोई दिक्कत, सवाल ही नहीं पैदा होता। आओ फ्लोरीन के पास चलते हैं, आ जाओ आ जाओ। किसके बाद? फ्लोरीन के पास चलेंगे, आ जाओ। तो फ्लोरीन के पास आ जाओ, चलते हैं, तगड़ा वाला कॉन्सेप्ट सीखते हैं। चलो अब हम किसका निर्माण कर रहे हैं भैया, फ्लोरीन के कक्षक का। तो फ्लोरीन का जो अणु होगा, ठीक है, इसमें हम क्या देखने वाले हैं, ध्यान से देखिएगा, कक्षकों की मिक्सिंग। कक्षक अभी मैंने आपको सिखाया, बोलो यस सर। कक्षक क्या होते हैं, जहां पर इलेक्ट्रॉन घूम रहा होता है, तो हम देख रहे हैं कक्षकों की मिक्सिंग, दैट्स ऑल, सिंपल सी बात। तो हम देख रहे हैं कक्षकों की मिक्सिंग। जैसे आप भेलपूरी खाते हो उसमें मिक्सिंग होती है, आप पानीपूरी खाते हो उसमें कई चीजें आपस में मिक्स होती है, कुछ इसी तरीके से हम बात कर रहे हैं किसकी, कक्षकों की मिक्सिंग की। ठीक है जी, बोले यस सर। ठीक है, और बेटा यदि कोई भी डाउट है, <clears throat> जिन बच्चों ने इसके पहले की क्लासेस पढ़ रखी हैं या ये थोड़ा बहुत पढ़ रखा है उनको तो बहुत बढ़िया से कनेक्ट हो रहा होगा, ऐसा मेरा मानना है। पर यदि आपके लिए बिल्कुल नया है तो मत घबराइए, इस वीडियो को स्टार्टिंग से देखिएगा, एक एक चीज दिमाग के अंदर फिट कर रहे हैं। मैं कक्षक क्या होती है वो बता चुका हूं, उनके कौन से कौन से आकार होते हैं वो भी बता चुका हूं, सारी कहानी अपन खेल चुके हैं, राइट, बोलो यस सर। चलो तो ये एस एस मिक्सिंग हो गया। चलो अब अपने पास कितने हैं फ्लोरीन के, दो। तो हम एक काम करेंगे, हम फ्लोरीन के क्या बनाने वाले हैं, दो। हम फ्लोरीन के बनाने वाले हैं दो, क्या, इस तरीके से, पहला फ्लोरीन और दूसरा फ्लोरीन। बात समझ में आई? जल्दी से भैया दोनों का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखो, और जैसे हाइड्रोजन के लिए मैंने लिखा है ऐसा लिखकर मुझे बताओ। हरी अप, जल्दी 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 जल्दी, हरी अप। बन गया, कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता बाबू। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना था अपने को, बात खत्म हो गई। आ जाओ, चलो भैया, ये भी नौ, ये भी नौ, ये होगा वन एस टू, उसके बाद होगा टू एस टू, उसके बाद होगा टू पी फाइव, ये होगा वन एस टू, ये होगा टू एस टू, और उसके बाद वाला होगा सेम टू पी फाइव, राइट। अब हमको करना क्या है, हमको सिर्फ लास्ट वाला जो इनकम्प्लीट है ना, बस वो बनाना है। बात समझ में आ गई? मतलब ये कि ये वाला भाग अपने को बनाना है, ये वाला भाग बनाना है, अंदर का अपने को नहीं बनाना है। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। तो अपने को ये चीज बनानी है, अंदर का हमको नहीं बनाना है। क्लियर है कहानी? चलिए तो इस तरीके से हम इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास बना देते हैं। किसमें? डिब्बे के रूप में। अब कैसे बनेगा डिब्बे के रूप में, आज जाओ रगड़ते हैं इसको, बोलो यस सर। डिब्बा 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 डिब्बा, चलो डिब्बे के अंदर डिब्बा, डिब्बे के अंदर डिब्बा, ठीक। चलो ये बन गया अपना डिब्बे के अंदर डिब्बा। आ जाओ, तो भैया कक्षक अपने ऐसे यहाँ पर बना देंगे अभी, कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता। चलिए, और इस तरीके से जो है ये लो, ये हो गया, और ये लो, ये हो गया, और ये हो गया। कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता, कैसे होगा, राइट। चलो आ जाओ भैया, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, इसको अपन थोड़ा सा फिर से इधर करेंगे, दूसरा इलेक्ट्रॉन और तीसरा इलेक्ट्रॉन, और चौथा और पांचवा, पहला इलेक्ट्रॉन, दूसरा इलेक्ट्रॉन, तीसरा इलेक्ट्रॉन, चौथा और पांचवा इलेक्ट्रॉन। अब बड़े ध्यान से इस कहानी को सुनिएगा कि क्या ये ये वाला इलेक्ट्रॉन तो खाली है, बोलो यस सर। ये वाला इलेक्ट्रॉन जो है ये भी कैसा है, खाली है, और ये अपने आप को पूरा करने के लिए आपस में क्या करेगा, मिक्स हो जाएगा। मतलब ये कि आपस में ये जो है ये क्या बनाएगा, ध्यान से देखिएगा, बॉन्ड यानी कि आबंध बनाएगा, राइट। अब इसको दर्शाएंगे कैसे, बड़े ध्यान से देखिए। तो देखो ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, ध्यान से देखो भैया, ये आपका पी एक्स है, बोलो यस सर, ये पी वाई है, बोलो यस सर, ये पी जेड है, बोलो यस सर। कुछ इसी तरीके से ये पी एक्स हो गया, पी वाई हो गया, and this must be P Z. अब अपने को पी जेड से पी जेड को कनेक्ट करना है, दैट्स ऑल। अपने को जो है पी जेड से पी जेड को क्या करना है, कनेक्ट करना है। कैसे करेंगे कनेक्ट, बड़ी सिंपल सी कहानी है। इसमें मैं पी वाई और पी एक्स को नहीं बनाऊंगा, इसमें मैं पी वाई और पी एक्स को नहीं बनाऊंगा। क्यों नहीं बनाऊंगा? क्योंकि वो देखने में बड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगेगा। अच्छा एक काम करते हैं, बना लेते हैं, चलो चलो ये टॉपिक भी हमको क्या याद रखेगा, बना लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ, ठीक है। तो ना एक मिनट रुको, यहां पर अपना एक टॉपिक जो है, ये वाला जो टॉपिक है वो अपना हो चुका है यहाँ पे। रुको यार, ना रे ना रे ना रे ना रे ना रे ना रे, चलो यहां पर ये टॉपिक अपना खत्म हो गया है। अब मैं क्या कर रहा हूं, बड़े ध्यान से देखिएगा। तो भैया मैं पी जेड और पी जेड को आपस में मिला रहा हूं। क्यों मिला रहा हूं? क्योंकि यही तो खाली है। इसी को कहते हैं हम लोग ओवरलैपिंग। क्या बोलते हैं? ओवरलैपिंग, यानी कि हिंदी में हम इसे क्या कहेंगे, अतिव्यापन। हाय रे कैसा कैसा नाम है, राइट। चलो यही क्या कहलाता है अपना ओवरलैपिंग, जिसको हम लोग बोलते हैं अतिव्यापन, कक्षक अतिव्यापन अवधारणा, कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्बिटल ओवरलैपिंग। बात समझ में आई? बोलो यस सर, ठीक है जी। चलिए दोनों के Z और Z का हम मेल मिलाप कराने वाले हैं, दोनों के Z और Z का हम मेल मिलाप कराने वाले हैं। तो एक कक्षक तो आपका, सॉरी एक इलेक्ट्रॉन तो आपका यहां पर बना हुआ है, ठीक है, एक आपका नाभिक यहां पर है, और बाबू एक नाभिक आपका यहां पर है। दो नाभिक हम बना चुके हैं, बड़े ध्यान से आप देखिएगा। इसके बाद मैं एक्स वाई जेड तीनों बना रहा हूं, अच्छा कोई रूल तो नहीं है ना कि इधर एक्स होगा, ऊपर की तरफ वाई होगा और सामने की तरफ जेड होगा, ऐसा कोई रूल तो है नहीं। किसी को भी अपन एक्स वाई जेड ले सकते हैं। बोलो यस सर, चलो लेते हैं फिर, ठीक है, घबराने वाली कोई बात ही नहीं है, लेते हैं, बिल्कुल लेते हैं, आ जाओ। तो भैया ये हो गया पहले वाले का एक्स जिसमें कि दोनों इलेक्ट्रॉन्स भरे हुए हैं, और ये भी हो गया पहले वाले का एक्स, ये हो गया अब दूसरे वाले का एक्स, राइट, और भैया ये हो गया दूसरे वाले का एक्स। इस तरीके से भरे हुए हैं इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन भी बनाते हैं, रुको बाबू, ये लो ये लो ये लो ये लो ये लो, एक्स बन गया दोनों का। बोलो यस सर, अभी बना दूंगा पूरा, ठीक है। अब बड़े ध्यान से देखना आप। अच्छा कक्षा वक्षा सब बना दे, चलो चलो अक्ष वगैरह सब कुछ बना देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपका एक्स एक्सेस हो गया बेटा, ये आपका वाई एक्सेस, ये जेड एक्सेस हो गया, और ये जो है आपका वाई एक्सेस हो गया। कुछ ऐसे ही यहां पर भी बना देते हैं, ध्यान से देखिएगा, राइट। चलो ये आपका, और ये आपका एक्स एक्सेस हो गया, और ये जो है आप यदि ध्यान से देखेंगे तो ये आपका वाई एक्सेस हो गया। बात समझ में आई? लिख भी देते हैं, चलो लिख भी देते हैं, कोई कोई दिक्कत ही नहीं, कहीं पर कोई परेशानी ही नहीं, क्योंकि ये एक ऐसा डायग्राम होता है ना जिसको देख के आपको लगता है सर ये फूल पत्ती कहां से आ गई, हमारे ऊपर से जा रही है। बिल्कुल फूल पत्ती को आपके ऊपर से नहीं जाने देंगे, इस फूल पत्ती की छत्र छाया में इस पूरे टॉपिक को अपन रगड़ देंगे। बात समझ में आ रही है? चलो बेटा ये जेड हो गया, ये एक्स हो गया, ये एक्स हो गया, ये जेड हो गया, और ये आपका वाई हो गया, और ये आपका वाई हो गया, राइट। अब ये यहां पर भी मैंने लिख दिया ऐसा जेड। चलो बात समझ में आ गई। चलिए एक्स हम बना चुके हैं, अब बारी है किसकी, वाई की। चलो वाई बनाते रहे बाबा, वाई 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 दिस कोलावरी डी। चलो आओ, तो वाई बनाएंगे अब हम लोग। ये बनाया हमने वाई, चलो ये हम वाई बना चुके हैं, और इसके पास भी बेसिकली इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसके भी इलेक्ट्रॉन्स को हम यहां पर दर्शा देते हैं, क्योंकि वाई में भी इलेक्ट्रॉन्स है, इधर पे भी मेरे को वाई बनाना है। बोलो यस सर, तो वाई ये हमने बना दिया। चलो दोनों के हमने जो वाई है वो बना दिए, ठीक है। अच्छा आ जाओ, दोनों के इलेक्ट्रॉन भी बना दिए, कोई दिक्कत सवाल ही नहीं पैदा होता, इलेक्ट्रॉन सबके बन गए। अब बनाते हैं जेड, आइए आइए अब बनाते हैं हम क्या, तो भैया अब हम बनाते हैं जेड, ठीक है। क्या बनाएंगे हम, जेड बनाएंगे, जेड। चलो तो एक जेड हमने यहां से बनाया ऐसा, ध्यान से देखिएगा, और एक जेड जो है हमने बनाया इत्थे। ऑन द सेम वे यहां पर आपने एक जेड बनाया, क्योंकि जेड को ही जेड से हमें क्या करना है, ओवरलैप कराना है। ध्यान से देखिएगा, जेड ऑर्बिटल को हम लोग जेड से क्या कराएंगे, ओवरलैप कराएंगे, यानी कि उसको एक दूसरे से हम क्या कराएंगे, मिलवा देंगे।
क्योंकि यदि ये दोनों ऑर्बिटल्स एक दूसरे से नहीं मिली तो इनकी जो लव स्टोरी है वो अधूरी रह जाएगी, और यदि ये लव स्टोरी अधूरी रह गई तो फ्लोरीन का अणु कैसे मिलेगा बाबू? बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, ध्यान से देखो, राइट। तो इसका मतलब क्या हुआ, ध्यान से देखिएगा, एक ये वाला जो Z है इस वाले Z के साथ मिल गया जिसको मैंने यहां पर बनाया था। बात समझ में आई? तो इसको हम क्या बोलेंगे, ध्यान से देखना, राइट, इसको हम क्या बोलेंगे, ध्यान से देखना। ऊपर वाले को हमें क्या बोलना चाहिए भैया, हम ऊपर वाले को बोलेंगे, ठीक है, हम इसको बोलेंगे एस एस मिक्सिंग, ये देखो लिखा हुआ है। अब इस कहानी को हम क्या बोलेंगे, तो इसको हम बोलेंगे पी पी मिक्सिंग। तो इस कहानी को हम क्या बोलेंगे, पी पी मिक्सिंग। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से हमने ये तो जान लिया कि कक्षक किस तरीके से मिलते हैं। बात समझ में आ रही है? अब इसको थोड़ा और आगे लेकर चलते हैं। हमने ये तो जान लिया कि किस प्रकार से जो कक्षक यानी कि ऑर्बिटल्स हैं वो एक दूसरे के साथ मिक्स हो जाती है, जिसको जिसको Chemistry में पढ़ी लिखी भाषा में पता है क्या बोलते हैं, ओवरलैपिंग। मिक्स नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे, ओवरलैपिंग। तब तो ऊपर से जाएगा आपके, बोलो यस सर, ठीक है। तो चलो ये पीपी मिक्सिंग हो गया और वहां पर आपका एस एस मिक्सिंग हो गया। तो बेटा इसको मिक्सिंग नहीं बोलते, पढ़े लिखे लोग क्या बोलते हैं, ओवरलैपिंग। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब ये हुआ एस एस ओवरलैपिंग और ये क्या हो गया, पीपी ओवरलैपिंग। खत्म खेल, बोलो यस सर, नोट किया जाए जल्दी। तो अब ये मिक्सिंग कितने प्रकार की हो सकती है उसको अपन देख लेते हैं एक बार, ठीक है। चलो बोलो यस सर। तो इस मिक्सिंग को कितनी प्रकार की होती है वो हम देख लेते हैं, आ जाओ। चलो तो कैसी हो सकती है, ध्यान से देखना। अब जल्दी जल्दी इस कॉन्सेप्ट को समझा रहा हूं। ऐसी और यदि ऐसी होगी तो हम इसको एस एस ओवरलैपिंग कहेंगे। यहां पर और यहां पर यदि होगी तो हम इसको एस पी ओवरलैपिंग कहेंगे। इस तरीके से और भैया इस तरीके से यदि होगी तो इसको हम पी पी ओवर मिक्सिंग कहेंगे या ओवरलैपिंग कहेंगे। कोई दिक्कत, सवाल ही नहीं पैदा होता। और इसको हम बोलेंगे सिग्मा बॉन्ड। क्या बोलेंगे, सिग्मा आबंध। बात समझ में आई? तो ये जो तीनों होंगे आपके, रुको जरा, इसको मैं इधर पे बनाता हूं, ठीक है, यहां पर बनाता हूं, है ना, सबके उदाहरण भी हम देखेंगे। और ये यहां पर ऐसा होगा और भैया ये यहां पर ऐसा और ये यहां पर ऐसा यदि होगा तो इसको हम क्या बोलेंगे, ध्यान से देखना, ये आपका एस एस ओवरलैपिंग है, ये एस पी है और ये पी पी है। उदाहरण देखेंगे तो ये H2 होगा आपका, यदि हम देखेंगे तो ये HCl होगा आपका, राइट, बोलो यस सर। और यदि हम यहां पर बात करेंगे तो ये आपका Cl2 हो जाएगा। तो हमने इस तरीके से H2 बना दिया, HCl बना दिया और Cl2 बना दिया। इसको हम कहते हैं ओवरलैपिंग। और ओवरलैपिंग का ये वाला जो तरीका है, बोलो यस सर, राइट।
ओवरलैपिंग का ये जो तरीका है, ओके, इसको हम बोलते हैं सिग्मा। इसको हम कौन सा बॉन्ड बोलेंगे? तो भैया ये कहलाएगा आपका सिग्मा आबंध। खत्म बात। इस कॉन्सेप्ट को अपन ने रगड़ के रख दिया। तो भैया ये कहलाएगा आपका सिग्मा आबंध। क्या कहलाएगा? तो ये कहलाएगा सिग्मा आबंध। ठीक है, ऐसे साइड साइड से मिलेगा तो क्या कहलाएगा? सिग्मा आबंध। खत्म। तो एक प्रकार का आबंध हमने देखा और ये है आपका सिग्मा आबंध। अब सवाल पैदा होता है सर यदि सिग्मा आबंध ये है तो पाई बॉन्ड क्या होगा जिसके बारे में बात की जाती है, राइट। चलो, तो यदि कोई बनाता है इस तरीके से, ध्यान से देखिएगा, यदि कोई ओवरलैपिंग करता है इस तरीके से, ये ऐसी है और इस तरीके से ओवरलैपिंग करता है, तो एस में तो ये नहीं होता, सिर्फ पी में होता है। किस में होता है? सिर्फ पी में होता है, राइट। बोलो यस सर। तो इस तरीके से ये जो आपका ओवरलैपिंग है ये है बाबू पाई ओवरलैपिंग। तो इसको हम क्या बोलेंगे? हम इसको बोलेंगे पाई बॉन्ड, राइट। तो ये क्या होगा आपका पाई और होगा आपका आबंध, बस खत्म बात। तो यदि आपको कक्षकों की आकृति क्लियर है तो आप ओवरलैपिंग और क्या बोला था इसके लिए, अतिव्यापन। क्या बात है, बड़े लोग बड़े शब्द, अतिव्यापन। सीधे सीधे काटो इसको यहां से, परीक्षा में ऐसे लिखना, पर सुनो पहले कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होते तक। मिक्सिंग, सीधे मिक्स होना, खत्म बात। क्या बोलेंगे हम लोग इसको? मिक्स होना, इंस्टीड ऑफ क्या, अतिव्यापन। परीक्षा में अपने को अतिव्यापन ही याद रखना है, जोश में बताना, नंबर कट जाएंगे, राइट। तो मैं इसको ना थोड़ा ऊपर से कट कर देता हूं ऐसे ऐसे, ठीक। अतिव्यापन पर अपने को याद क्या रखना है कॉन्सेप्ट समझते टाइम, मिक्सिंग। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर। शानदार है कहानी, बोलो यस सर। कॉपी में नोट किया जाए, हरी अप, पक्का। तो इस तरीके से एक तरफ हमारे पास सिग्मा आबंध है और एक तरफ हमारे पास पाई आबंध है। बात समझ में आ रही है? एक तरफ हमारे पास सिग्मा आबंध है और एक तरफ हमारे पास क्या है, पाई बॉन्ड यानी कि पाई आबंध है। खेल खत्म, नोट किया जाए, ठीक। तो अब इसका एग्जाम्पल क्या होगा? तो हमेशा याद रखिए, एक जैसे कहीं पर आपने डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड देखे हैं, राइट। पाई बॉन्ड कब बनता है और सिग्मा बॉन्ड कब बनता है वो बता रहा हूं, ठीक। तो एक तरफ आपके पास सिग्मा आबंध है, तो इसको आप सीधे सीधे लिख दो सभी एकल यानी कि सिंगल। सिंगल जानते हो कि नहीं जानते? बोलो यस सर, ठीक है। सभी एकल यानी कि सिंगल, बात समझ में आई क्या? बोलो यस सर। सभी एकल यानी कि सिंगल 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 बॉन्ड कैसे होंगे, राइट। सभी एकल आबंध लिख देते हैं इसको अपन, कहानी क्लियर है? बोलो यस सर। तो सभी एकल या सिंगल बॉन्ड जो होंगे वो क्या कहलाएंगे आपके? सिग्मा बॉन्ड कहलाएंगे। तो आप ध्यान से देख लो कि भैया H2 जो होता है वो ऐसे बनता है, HCl जो है दादा वो ऐसे बनता है, Cl2 है भाई साहब वो ऐसे बनता है। जितने भी आपके बॉन्ड होंगे सिंगल, राइट, वो आपके कहलाएंगे क्या? Sigma bond. सवाल पैदा होता है सर पाई बॉन्ड भी तो बताइए। भैया सुनो, कहीं पर एक से ज्यादा आबंध होते हैं दो परमाणुओं के बीच में, ठीक है, तो किसी परमाणु, किसी अणु में, किसी अणु में परमाणुओं के बीच में यदि एक से ज्यादा आबंध है तो एक्स्ट्रा वाले जो आबंध होंगे वो आपके पाई कहलाएंगे। किसी अणु में परमाणुओं के बीच, किसी अणु में परमाणुओं के बीच, ठीक है, किसी अणु में परमाणुओं के बीच एक से, उदाहरण लेंगे भैया, उदाहरण लेंगे, परीक्षा ये परिभाषा हमेशा ऊपर से जाती है जब तक उदाहरण ना ले, अपन उदाहरण लेंगे। किसी अणु में परमाणुओं के बीच एक से ज्यादा आबंध, एक से ज्यादा आबंध हो तो एक्स्ट्रा वाले जो होते हैं उसको अपन पाई बॉन्ड कहते हैं। खत्म खेल। चलो आ जाओ, एग्जांपल देता हूं, ठीक है। तो अतिरिक्त, क्या बोलेंगे? अतिरिक्त बंध जो होंगे, राइट, वो क्या होंगे? ध्यान से देखिएगा, अतिरिक्त बंध जो होंगे भैया वो पाई होंगे। अब आप बोलोगे सर हिंदी में समझा दो एक बार, बात समझ में, हिंदी में समझते हैं मैंने इसको, बात समझ में आई तो Chemistry की भाषा में हुई, अब हम अपनी स्टाइल में समझते हैं। आ जाओ, मैं कह रहा हूं भाई कि ऑक्सीजन है और बिना ऑक्सीजन के काम नहीं चलेगा। बोलो यस सर। तो भैया एक ऑक्सीजन यहां पर अपन ने बनाया, राइट, बोलो यस सर, एक ऑक्सीजन अपन ने यहां पर बनाया और इस तरीके से हमने कनेक्ट कर दिया। पहला जो बॉन्ड है, पहला जो बॉन्ड है वो कैसा होगा आपका? सिग्मा। दूसरा जो है वो कैसा होगा आपका? पाई। खत्म खेल। चलो, तो पहला होगा आपका सिग्मा, दूसरा कैसा होगा? पाई। मतलब कि किसी अणु में परमाणुओं के बीच एक से ज्यादा आबंध, किसी अणु में परमाणुओं के बीच एक से ज्यादा आबंध हो तो अतिरिक्त बंध को क्या कहते हैं अपन? Pi bond. एक और एग्जांपल लेते हैं, इस कॉन्सेप्ट को सीधे खोपड़िया के अंदर फिट करते हैं, ध्यान से देखिए। एक और कॉन्सेप्ट लेंगे भैया, हमारे पास नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन जो होते हैं, राइट, ध्यान से देखिएगा, नाइट्रोजन के जो तो परमाणु होते हैं आपस में ट्रिपल बॉन्ड यानी कि त्रिआबंध का निर्माण करते हैं, राइट, बोले यस सर। तो भैया इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है बाबू ध्यान से देखिए, ये आपका सिग्मा है, ये आपका पाई है और ये भी आपका पाई है।
पहला सिग्मा, बाकी सब पाई, खत्म। दिमाग के अंदर और कॉपी में बढ़िया से फिट कर लो, सीधे सीधे कड़े शब्दों में लिख दो। पहला बॉन्ड कैसा होगा? सिग्मा। उसके अलावा जितने हैं सारे कैसे होंगे? पाई होंगे। कौन से परमाणुओं के बीच में अपने को कोई फर्क नहीं पड़ता। बात समझ में आई? बोलो यस सर। क्लियर? जब कौन आपके पास नॉलेज है, जब आपके पास कॉन्सेप्ट है, बिल्कुल एटीट्यूड में रहिए, मत घबराइए, क्योंकि आप घबराते हो फिर आपको छोटे छोटे कॉन्सेप्ट भी समझ में नहीं आते। बात समझ में आ रही है तो कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। पहला वाला सिग्मा, बाकी सारे पाई। नोट किया जाए, हरी अप। और पाई बॉन्ड यदि बन रहे हैं तो इस प्रकार से जो कक्षक हैं वो एक दूसरे में क्या कर रहे हैं? ओवरलैप कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? मिक्स हो रहे हैं। क्या बोलते हैं इसको पढ़े लिखे लोग? अतिव्यापन। आहा, क्या बोलते हैं? अतिव्यापन हो रहा है। अच्छा भैया ठीक है, ओवरलैपिंग, ठीक है, अतिव्यापन। ओके, लैप यानी व्यापन, ओके ठीक है। क्या सिग्मा और पाई समझ में आ गया? बोलो यस सर। सिंगल बॉन्ड यदि कहीं पर है तो वो पहले सिग्मा होगा, सीधी बात, पहले सिग्मा बाद में पाई। बात समझ में आई भाई? बोलो यस सर। पहले सिग्मा बाद में पाई, बात समझ में आई भाई। कैसी राइमिंग थी पता नहीं, कॉन्सेप्ट छोड़ो, सॉरी कॉन्सेप्ट पर पकड़ो, राइमिंग छोड़ो। तो पहला बॉन्ड आपका सिग्मा है, इसके बाद के जितने होंगे सारे कैसे होंगे? पाई बॉन्ड। ठीक, चलो नोट करो। ठीक है जी, कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता। उदाहरण लेंगे तीन चार और दिमाग के अंदर सीधे कॉन्सेप्ट को फिट करेंगे, राइट। आ जाओ सीधे। अब तो है यदि आपसे कोई पूछ ले, बात समझ में आई, कोई पूछ ले आपसे कि बताओ सिग्मा और पाई बॉन्ड्स कहां कहां पर हैं, अपन पूरे बता देंगे। देखो कैसे। मेरा सबसे पहला एग्जांपल है CH4, और मैं इसके लिए स्याही जो है उसको बदलने की पूरी पूरी चेष्टा करने वाला हूं। पहला एग्जांपल है CH4, दूसरा जो एग्जांपल है वो है CO2, तीसरा जो एग्जांपल है वो है हमारा N2, राइट। बोलो यस सर। भैया चौथा जो एग्जांपल है वो है आपका क्या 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 क्या, तो एक काम करते हैं ओजोन लेते हैं, ठीक है, CH4 बनाते हैं। ध्यान से देखिएगा, अब क्योंकि हम लोग ज्यामिति क्या होगी किसी भी परमाणु की वो समझ चुके हैं, इसीलिए ध्यान से देखना। ये कार्बन है, पहला हाइड्रोजन, दूसरा हाइड्रोजन, तीसरा हाइड्रोजन, चौथा हाइड्रोजन। हाँ भैया, सारे बॉन्ड कैसे हैं? सिंगल है, मतलब एक परमाणु दूसरे के साथ सारे के सारे सिंगल आबंध से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब ये कि ये सब कुछ जो है वो सिग्मा, सिग्मा, सिग्मा और सिग्मा बॉन्ड। बात समझ में आ गई? बोलो यस सर। चलो मूविंग टुवर्ड्स कार्बन डाइऑक्साइड, एक ऐसी गैस जो ग्लोबल वार्मिंग में अपना पूरा पूरा योगदान देती है, है ना। आ जाओ, चलो बात किसकी करेंगे? CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की बाबू। और भैया इस तरीके से इसका जो है वो क्या होगा, ध्यान से देखिएगा, इस तरीके से इसका क्या होगा तो आकार यानी कि आकृति होगी। क्यों होगी? क्योंकि हम जानते हैं कि ये ए बी टू टाइप है।
ए बी टू है, बोलो यस सर, और ए बी टू की वैसी होती है, है ना। कहां पढ़ा था हमने पिछली क्लास में, नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट पर जाइए, पूरा वीडियो देखिए, एक एक कॉन्सेप्ट को रगड़ दिया गया है क्योंकि ये जो टॉपिक है ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बेस्ट यहां से क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। चलो ये बना दिया अपन ने, कोई दिक्कत? नो सर। चलो बताओ, पहला सिंगल लिख देते हैं, पहला सिग्नल, और पहला सिंगल जो है वो सिग्मा, बचे हुए कैसे पाई, कोई दिक्कत, तो दो सिग्मा दो पाई, खत्म, ठीक। आओ N2 के बारे में थोड़ा खेल खेलते हैं, आ जाओ N2 को रगड़ते हैं अब, चलो आ जाओ, ठीक है जी। चलो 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 चलो, तो N2 के बारे में यदि हम बात करेंगे, है ना, तो भैया ये आपका नाइट्रोजन है, थोड़ी देर पहले अपन ने इसका उदाहरण लिया था, ठीक है, थोड़ा बड़ा बनाते हैं इसको, रुको। पहला, दूसरा, तीसरा और एक N2 यहां पर भी होगा। चलो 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 चलो, हाँ जी, पहला वाला सिग्मा, उसके बाद के दोनों जो हैं वो पाई हैं। अभी और डीप में पढ़ाऊंगा जब मैं संकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन के बारे में बात करूंगा। क्लियर है कहानी? बोलो यस सर, खत्म खेल। चलो ये हो गया आपका। अब बात करेंगे किसकी, O2 की। ये लो, तो जैसा कि आप जानते हैं कि ये भी बहुत थ्योरेटिकल टॉपिक नहीं है, इसमें भी अपने को क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है। O3 बनाते हैं, आ जाओ O3 बनाएंगे हम अपने वाली स्टाइल में। चलो ये ओजोन हो गया, पहले दो डबल बॉन्ड और भैया यहां पर एक सिंगल बॉन्ड। सिंगल बॉन्ड हमेशा सिग्मा होगा, बाकी सारे बचे कुचे पाई होंगे, बात खत्म हो गई। ये सिग्मा, ये सिग्मा और ये आपका पाई बॉन्ड, खत्म। और कोई कॉन्सेप्ट पूछना है तो पूछ लो। तो पहला आबंध तो हमेशा सिग्मा होगा, मतलब ये कि बिना सिग्मा के पाई नहीं बनने वाला। लिख दो, कहां, वहां लिखेंगे, ठीक है। आ गया कॉन्सेप्ट क्लियर? बोलो यस सर। और यदि नहीं आया प्लीज कमेंट बॉक्स में जाइए, तो इन सब से ये साबित हुआ। कमेंट बॉक्स में जाइए और अपना जो भी दुख दर्द है उसको वहां पर जाकर पुट कर दीजिए, राइट। चलिए, तो कहानी क्या है ध्यान से देखिएगा। पहले सिग्मा, कहानी क्या है बड़े ध्यान से देखिएगा। पहले कैसा, तो सिग्मा, फिर पाई। बात समझ में आई क्यों मेरे भाई? वाह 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 वाह, मजेदार मजेदार, राइट। क्यों मेरे, वैसे तो मैं यहां पर क्यों मेरे लाल पीले हरे नीले लिखने वाला था, पर क्यों मेरे भाई, चलो राइमिंग ऐसी हो गई, बात समझ में आई। तो पहले भैया सिग्मा बनेगा ही बनेगा, जब तक सिग्मा नहीं बनेगा तब तक जो है पाई नहीं बनने वाला। खेल खत्म, टीपा जाए रे बाबा, हारी अब कोई दिक्कत, सवाल ही नहीं पैदा होता। आओ सारे कॉन्सेप्ट अपन ने सीख लिए, अब जो है नोट्स को बढ़िया से दिमाग के अंदर फिट करते हैं। आ जाओ, ठीक है। हाँ अतिव्यापन, अच्छा अतिव्यापन, ओवरलैपिंग, मिक्सिंग है ना, हाँ जी। चलिए, तो अतिव्यापन के कारण ही बनता है आपका सहसंयोजी आबंध, जिसे हम लोग कहते हैं कोवलेंट बॉन्ड। किसके कारण बनता है? तो ओवरलैपिंग यानी कि अतिव्यापन। बहुत अति का टॉपिक है यार ये, ठीक है। आबंधों की दिशात्मक गुणधर्म, ध्यान से देखिएगा, सहसंयोजी आबंध परमाणु कक्षकों के अतिव्यापन यानी कि ओवरलैपिंग से बनते हैं, जिसको हम डायग्राम के हिसाब से ऐसे समझ सकते हैं। कहां गया? ये लो, ये लो, ये एस और एस अतिव्यापन है, ये एसपी अतिव्यापन है, ये पीपी अतिव्यापन है, और इस तरीका जो है इसको अपन सिग्मा बोलेंगे। साइड बाय साइड मिल रहा है, देखो आप सोच कर देखो, ध्यान से देखना, किसी से हम हाथ मिलाते हैं तो हम ऐसे हाथ मिलाते हैं, ये एस एस यानी कि सिग्मा है, सिग्मा सिग्मा सिग्मा, बात समझ में आई? सही तरीका। अब कोई बोले हम ऐसे हाथ मिलाते हैं, तो भाई ये तो क्या हो गया, ये आपका पाई बॉन्ड बना, ये क्या बना? Pi bond. ये क्या बना? Sigma bond, pi bond, sigma bond, pi bond. बात समझ में आई? बोले यस सर, चलो आ जाओ आ जाओ, ठीक, चलो इधर आओ। ओवरलैपिंग ओवरलैपिंग, खेल खत्म, ठीक। चलिए सारे पॉइंट्स को दिमाग में फिट कर लीजिए, सब बना डाले अपन ने, ठीक है जी। यस सर बोलो जल्दी से, हटा दो इसको यहां से, ये सब बना डाले हैं हम लोगों ने, फिर से बना लेते हैं, रुको। हाँ सी एच फोर, ये लो ये लो, सब सीख लिया है हमने कि कितना एंगल होगा, क्या ज्यामिति होगी एंड ऑल that. पुरानी क्लासेस में सब निपटाया अपन लोगों ने, बोला यस सर। एन एस थ्री, अच्छा भैया ठीक है, ये लो ये लो ये लो और ये लो। एच टू ओ, अरे ये तो फेवरेट है अपना, ये लो, आ जाओ। एच टू ओ की बात करेंगे, किधर बनाएंगे? यहां पर, ठीक है भैया। ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, पहली चोटी बनाई, दूसरी चोटी बनाई, खुश, कोई दिक्कत, सवाल ही नहीं पैदा होता। नोट किया जाए, अरे अब पक्का, चलो आओ इस कहानी को थोड़ा और आगे लेकर चलते हैं, आ जाओ भैया। हाँ जी, अब बताओ इसमें कोई दिक्कत वाली बात, ध्यान से देखिएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव मिलेंगे तो इसको हम बोलेंगे क्या, ध्यान से देखेंगे आप, यार ये क्या कर रहा है, इसको हम क्या बोलेंगे, धनात्मक अथवा फेज में अतिव्यापन। क्या बोलेंगे, धनात्मक अथवा फेज में अतिव्यापन यानी कि ओवरलैपिंग, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया आपका, तो ये पीपी हो गया, ये कौन सा हो गया आपका, तो भैया पी यानी कि एसपी हो गया, बोलो यस सर। और ये कैसा हो गया आपका, पीपी, पर कैसा बॉन्ड बना, पाई, पर कैसा बॉन्ड बना, सिग्मा। खत्म बात, ये वाली ओवरलैपिंग काम नहीं आएगी। इसको हम बोलते हैं नेगेटिव ओवरलैपिंग यानी कि ऋणात्मक अतिव्यापन। क्लियर है? बोलो यस सर। नोट करो सारे पॉइंट्स दिमाग के अंदर, सारे पॉइंट्स दिमाग के अंदर, बढ़िया वाली ये कहानी, आ जाओ और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। हरी अप, सारी कहानी जो है वो दिमाग के अंदर और आगे बढ़ते हैं, नोट करो।
चलिए <clears throat> कितने प्रकार? तो भैया दो प्रकार, कौन से कौन से? सिग्मा, सिग्मा में क्या? तो ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार का सहसंयोजी आबंध आबंधी कक्षकों के अंतर्नाभिकीय अक्ष पर सिरेवार यानी कि हेड ऑन, इधर से एक हाइड्रोजन आया, इधर से एक हाइड्रोजन आया, दोनों ने मिलकर ओवरलैपिंग की, एस एस ओवरलैपिंग मिला, देखो लिखा हुआ है। बात समझ में आई? सारे सबके उदाहरण अपन देख चुके हैं, सबके हम उदाहरण जो है वो क्या कर चुके हैं, देख चुके हैं। ध्यान से देखिएगा, एस एस अतिव्यापन। साथ में यदि हम बात करेंगे, बड़े ध्यान से आप देखिएगा, राइट, तो अब हमारे पास एसपी भी होगा, होगा, ऑप्शन नहीं है उसके पास, होना पड़ेगा बेचारे को। ये लो रंग बिरंगे डायग्राम, ये लो एसपी और हमारे पास पीपी अतिव्यापन है। इसको अपन ने कहां समझा है, तो हमने यहां पर देखो, ये लो सब समझाया मैंने आपको, वन बाय वन सारी कहानी समझाई। ये लो सिग्मा पाई, आ जाओ, राइट, सिग्मा बना लिया और हमने कैसे बना लिया, पाई बना लिया। तो इस तरीके से होंगे तो आप पाई बोलेंगे, बाद में वो ऐसा सैंडविच जैसा बन जाएगा, तो ठीक है, बाद में ऐसा सैंडविच जैसा बन जाएगा, है ना। एक मिनट रुको, बाद में ऐसा सैंडविच जैसा जो है वो बन जाएगा। क्लियर? तो सिग्मा बन गया और अपना पाई भी बन गया। नोट किया जाए, बढ़िया से डायग्राम बना लो तगड़े वाले, ठीक। चलो आ जाओ और आगे बढ़ते हैं। सिग्मा तथा पाई आबंधों की प्रबलता एक कॉमन सेंस वाला टॉपिक है, इसको बड़े ध्यान से आप देखिएगा। मेरे को बताओ ये वाला या वो वाला कौन सा स्ट्रांग है? तो आप यदि ध्यान से देखेंगे तो यहां पर ज्यादा स्पेस है बेटा, कक्षक आपस में ज्यादा स्पेस से मिले हुए हैं और यहां पर बहुत कम स्पेस में मिले हुए हैं। बात समझ में आ रही है? तो सिग्मा बॉन्ड जो होगा वो हमेशा स्ट्रांग होगा as compare to what pi bond. हमेशा याद रखिए सिग्मा बॉन्ड ताकतवर ज्यादा होगा as compare to what pi bond. Sigma आबंध हमेशा ज्यादा ताकतवर होगा as compare to what pi bond. बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर, और कॉपी में नोट करो। चलो तो सबसे भयंकर कौन होगा आपका, ध्यान से आप देखेंगे, यार ये क्या हो रहा है, ठीक है, सबसे भयंकर कौन सा होगा आपका सिग्मा, उसके बाद कौन सा होगा आपका पाई। चलो कॉन्सेप्ट को दिमाग में फिट करते हैं, आ जाओ। कॉन्सेप्ट कहता है कि आबंध की जो प्रबलता है या अतिव्यापन की सीमा पर निर्धारित करती है, बिल्कुल सही है। सिग्मा आबंधों में कक्षकों का अतिव्यापन अधिक होता है, बिल्कुल सही है, इसलिए ज्यादा ताकतवर होते हैं, जिसको हम लोग लिखेंगे ज्यादा प्रबल। हम क्या लिखेंगे इसको बाबू, तो हम लिखेंगे बेटा इसको ज्यादा प्रबल, राइट। सिग्मा आबंध पाई आबंध से क्या होता है, अधिक प्रबल होता है, लिखा हुआ है। दो परमाणुओं के बीच में पाई आबंध कभी अकेला नहीं हो सकता, मतलब एक ऑक्सीजन का परमाणु दूसरे से मिले और बोले सुनना चल पाई बॉन्ड बनाते हैं। एक ऑक्सीजन का परमाणु दूसरे से मिले और बोले सुन ए ऑक्सीजन इधर चल अपन पाई बॉन्ड बनाते हैं। दूसरा बोले ए पगला गया है क्या, पहले सिग्मा बनेगा भाई तब जाके पाई बॉन्ड बनेगा। बात समझ में आई? तो एक ऑक्सीजन दूसरे परमाणु के साथ कभी भी एक साथ पाई नहीं बना सकता। मतलब ये कि हमेशा याद रखिए पाई आबंध जो है वो कभी भी अकेला नहीं बन सकता, कभी भी अकेला नहीं बन सकता। ये कहानी बड़ी शानदार है, कॉपी में नोट करो। बढ़ रहे हैं आगे, हरिअप। क्या कहते हो, बात समझ में आ गई? कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता। तो आगे से यदि कहीं पर आपको डबल बॉन्ड, द्विआबंध या फिर ट्रिपल बॉन्ड दिखे दो परमाणुओं के बीच में, तो याद रखिएगा पहला वाला सिग्मा है और उसके बचे हुए जितने हैं वो कौन से होंगे आपके, तो पाई आबंध होंगे। ठीक है जी, चलिए, तो पाई आबंध अकेला नहीं हो सकता, हमेशा सिग्मा के साथ में ही होगा, हमेशा सिग्मा के साथ में ही होगा। ठीक है, चलो, यह सदैव उन परमाणुओं में पाया जाता है जिनमें, भाई सीधी सी बात है, जहां पर या तो द्विआबंध होगा या फिर आपका त्रिआबंध होगा। खत्म खेल। बात समझ में आ गई? बोलो यस सर। बड़ी इंटरेस्टिंग ये कहानी है। क्या इसके पहले की कहानियां क्लियर है? बोलो यस सर। चलो सब कुछ को एक बार बढ़िया दिमाग से फिट कर लो, दिमाग में फिट कर लो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आइए यहां पर क्लियर, कोई दिक्कत जल्दी से देख लो, कोई प्रॉब्लम है डाउट भैया कमेंट बॉक्स में पूछ लो। चलो चलो रगड़ दिया अपन ने इस टॉपिक को, अब यहां के क्वेश्चंस करेंगे सब बन जाएंगे अपने से। ठीक है जी, तो ये सारी चीजें हम लोग ऑलरेडी देख चुके हैं, है ना, ये सब कुछ हम आपस में देख चुके हैं, देख लो ध्यान से। पक्का बोलो यस सर, पक्का बोलो यस सर, पक्का बोलो यस सर। कोई दिक्कत वाली बात सवाल ही नहीं पैदा होता, राइट। चलिए, तो अब इस तरीके से हमने ये तो जान लिया कि भैया कैसे आपका सिग्मा एंड पाई बॉन्ड बनता है। आपकी जो वीबीटी है, बात समझ में आए, वैलेंस बॉन्ड थ्योरी, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, संयोजकता आबंध सिद्धांत, वो कैसे काम करती है, क्या उसके अंदर के कॉन्सेप्ट्स हैं। अब इसके बाद एंट्री होती है, राइट, किसकी, हाइब्रिडाइजेशन यानी कि संकरण की। और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट और तगड़ा वाला टॉपिक है, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट और तगड़ा वाला टॉपिक है, राइट, जहां से पूछे जाते हैं बहुत सारे क्वेश्चंस, और इसको हम रगड़ने वाले हैं अगली वाली क्लास में आपके ही फेवरेट एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पे, जिसको हम कहते हैं क्या, Magnet Brains Hindi Medium और मैग्नेट ब्रेन्स। कैसे मिलेंगी क्लासेस, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बड़े क्वालिटी कंटेंट के साथ में। ध्यान से देखिएगा, गूगल पे जाइए और सर्च कीजिए मैग्नेट ब्रेन्स, गूगल पे जाइए और सर्च कीजिए मैग्नेट ब्रेन्स, राइट। और यदि आप सर्च करेंगे तो आपके सामने एक मिनी गूगल आ जाएगा, क्योंकि भैया यहां पर इतना कुछ है, राइट, कि आप अपना बढ़िया रिजल्ट लेकर आ सकते हो। कैसे, ध्यान से देखो, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम के लिए नर्सरी से लेकर बारहवीं तक सारी कक्षाएं, सारे विषय, NTSE, olympiad, CUET, spoken English की क्लासेस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम बात करेंगे सीबीएसई हिंदी मीडियम की, राइट, सीबीएसई हिंदी मीडियम में कक्षा सातवीं से लेकर कक्षा बारहवीं तक, जिसमें एनसीईआरटी है, मतलब एमपी बोर्ड वाले, राजस्थान बोर्ड वाले, हरियाणा बोर्ड वाले, दिल्ली स्टेट बोर्ड वाले, छत्तीसगढ़ बोर्ड वाले, झारखंड बोर्ड वाले, जो भी एनसीईआरटी जहां जहां चलती है सब जगह अपन रगड़ देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। साथ में यूपी बोर्ड और बिहार बोर्ड की भी कक्षाएं सातवीं से बारहवीं तक सभी कक्षाओं के लिए, सभी विषयों के लिए अवेलेबल है। As well as Magnet Brains और magnet brains Hindi medium आप लोगों के लिए लेकर आया है। ध्यान से देखिएगा, बुक्स और ई बुक्स, साथ में नोट्स भी, और इनकी जो लिंक है वो आपको कहां मिलेगी, डिस्क्रिप्शन में। बात समझ में आ रही है? बोलो यस सर। मजेदार ये कहानी है, है ना। बढ़िया से इसको अपनी कॉपी में नोट कर लो कि भैया अपन क्या क्या पढ़ सकते हैं। और स्टूडेंट्स, उम्मीद है आज की क्लास में आपने सब कुछ बढ़िया से सीख लिया होगा। यदि आपको कोई कॉन्सेप्ट में या डाउट है, बात समझ में आ रही है, प्लीज कमेंट बॉक्स में जाइए और अपना डाउट जो है, अपनी प्रॉब्लम जो है उसको बढ़िया से वहां पर जाकर लिख दीजिए। और यदि नहीं है तो बहुत बढ़िया बात है, खुश रहिए, मस्त रहिए, मौज कीजिए, मस्ती कीजिए, खूब खेलिए, खूब खाइए, खूब सोइए और तगड़ी वाली पढ़ाई कीजिए कि कम से कम पंचानवे परसेंट तो बन जाए। बात समझ में आ रही है? कहानी इंटरेस्टिंग है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए magnet brains Hindi medium को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much. जय हिंद।